असलामों अलेकुम मैं हुआशन महमूत एंड वेलकम टू जायोंस आज की वीडियो में हम एक नई सीरिस का एकास करने जा रहे हैं जिसमें के हम एक न्यूस्पेपर एप बनाएंगे जिसमें फ्रेंट हम रिएक्ट जैस कंपोनेंट लाइडरी को यूज करेंगे और यूई डिजाइन करेंगे आज की वीडियो में मैं आपको मेली जो रिक्वार्मेंट्स होंगी प्रजेक्ट की उनको गो तुरू करऊंगा और चीजें दिखाऊंगा जो हम कवर करेंगे और उसके बाद नेक्स वीडियो में हम फ्रेंट के प्रजेक्ट को सेट अप करेंग और बाखी सीरिस के डिलेटिट जो डी अपडेट्स हम पब्लिश करें वो पहले आप तक पहुंच जाएं चलते हैं वीडियो को तर यह आपके लिए एक शोट यूराइल में बना दिया जाएंस.com slash newspaper app development course इसको आप विजिट करेंगे जैसे कि अगर मैं यहां पे इसको विजिट रहता हूं तो आपके सामने एक PDF उपन हो जाएगी और यह हमेशा आपके सामने अप-to-date format में ही open होगी जिसमें के जो हम में इस course में cover कर दे होंगे वो मैंने साथा explain कर दिया कि एक newspaper app बनाएंगे website और mobile app mobile app कैसे बनाएंगे वो मैं आपको add the end of course बताऊंगा और mainly हम website पर focus कर दे हूंगे उसको responsive बनाएंगे front end के लिए हम the access यूज़ करेंगे back end के लिए हम laravel यूज़ करेंगे myaskill database और third party API जहां से हम news का content लेके आएंगे उसके इलावा यह इसी document में एक और page का link है इसके new videos आते जाएंगे तो वो यहाँ पर add होती जाएंगे तो यह आपकी convenience के लिए यह बनाया गया उसके बाद अब start करते हैं कि project की requirements के हैं project की requirements ही हैं कि हम auth screens बनाएंगे दो auth screen होंगी एक register के लिए एक login के लिए जब user register यह login कर चुका होगा उसके बाद user के पास option होगा जहां पर user redirect होगा वो search article का page होगा यह list article का page उसको कह देते हैं start में हम एक layout को follow करेंगे create list और at the end of course अगर हमारे पास time होगा थो हम उसको दूसरी layout में भी convert कर देंगे otherwise वह आपका challenge task होगा जहां पर कि हम news articles को display करवाएंगे उनका title अगर image होगी वो story और description जो होगी वो चीज़ जो चीज़ हम show करवाना चाहेंगे उस चीज़ को हम वहां पर display करवाएंगे और उसके बाद यहां पर basically इस page पे user के पास ability होगी उपर एक search box होगा जिसमें के user जब कोई keyword एंटर करेग कोई भी लख्स तो हम उसके title में से जो news title होगा उसमें से उसको search करेंगे उसके बाद user के पास ability होगी कि वो जो news हो उनको date category और source wise filter कर सके क्योंकि हम जैसे मैंने का कि हम third party API को use करते हो वे इस news को लेके आ रहे होंगे तो उसमें से उसके पास option होगा क्योंकि मैं इस source में से देखना चाहरा हूं input इस source में से नहीं देखना चाहरा हूं next एक और page होगा personalized news feed का जिसमें के user के पास ability होगी उसकी layout almost इसी तरह होगी लेकिन इसमें basically हम user को वो वाली news दिखा रहे होंगे जिस जो के उसमें option predefined select कि होगे basically source categories और author ये user के पास option होगा कि वो predefined info select कर दे अपनी preference में जो कि उसी page पे option होगा button होगा जिससे हमें किसी तरह एक setting का page यह pop-up model को show करवाएंगे जिसमें कि वो उस setting को करवा होगा और last requirement यह है कि यह mobile responsive होना चाहिए next discuss करते हैं इसके data sources को मैंने यहां पर 3-4 sources हैं उनको shortlist किया है आप इनके इलावा भी use कर सकते हैं इस course में हम mainly इनको use कर रहे होंगे अगर मैं आप इस पे click करके इनको open भी कर सकते हैं control press करके रखें और इन पे click करें यह new tab में open हो जाएंगे एक यह API हम use कर रहे होंगे उसके बाद एक यह वाली API use कर रहे होंगे इस website पे आपको sign up करने के लिए यह sign in करने के लिए एक company email की जूरत होग है कि आपकी जो Gmail address है वो यहां पे acceptable नहीं होगा आप कोई भी अगर आपके पास domain है तो आप इस पे एक account set up कर सकेंगे जैसे कि मैंने इस पे account set up करने के लिए अपनी जो personal email थी SM at zions.com उसको use किया और उसके थूरूब एक account create कर लिया यह website इस पे आपको Gmail के साथ account create कर सकेंगे तो यह आपके पास एक option है अगर आप इस पे ना create कर सकेंगे same यह website पर भी ऐसे ही है इस पर भी आप easily account create कर सकेंगे और last year इस website पर भी आपपी easily account create कर सकेंगे सिर्फ यह पहली वेबसाइट के रिक्वार्मेंट है कि इसको एक कंपनी इमेल चाहिए और यह जो पब्लिक इमेल है उसको यूज़ नहीं करेगा ओके वाफिज आ जाते हैं यहां पर इसी के साथ हमारे डेटा सोर्सेस कंपलीट होगे जो अधर रिक्वार्मेंट्स है हमारी आप में ननको अधर रिक्वार्मेंट्स ने बेसिकली का कि स्रेट्टवर बड़ है पहला पॉइंट बहुत ही इसकर वरदैके दो एप्स होंगी जो के पांच different concepts पे consist करता है तो इसमें आप basically इन concepts को भी सीखेंगे क्योंके ये concepts क्या होते हैं और इनको किस तरह implement करते हैं Lastly अगर हम ये project में कहीं पे जरूरत परी images यूज़ करने की तो उसके लिए हम pixel की या unsplash की API को यूज़ करेंगे इनके links भी मैंने यहां पे दियो हुए हैं ताकि अगर आपने से कोई भी इसको study करना चाहिए काफी straight forward है और बहुत easily इन दोनों की आपको API की भी मिल जाएगी और अराम से आप इनको use कर सकेगे यही mainly हम करने होंगे last week अगर आपने कोई भी feedback देना होगा यह contact करना होगा तो मैंने साथ ही इसमे contact details भी add कर दी हैं ताकि अगर आपने कोई भी feedback कोर्स के related प्रवाइट करना हो तो आप उसको provide कर सके और हमेशा की तरह आप कोर्स के comment section में वीडियो के comment section में भी comment करके मुझे अगा कर सकते हैं यह थी आज की वीडियो, hopefully आपको आज की वीडियो बहुत ही पसंद आई होगी इस कोर्स में हम एक complete working professional news app बनाने वाले हैं जिसके थूँ आप react.js और Laravel के concept को बहुत ही अच्छी तरह सीख सकेंगे नेक्स वीडियो में अब हम react.js के project को set up करेंगे और उसमें जो UI library हम use करेंगे और बाकी जो packages हम use कर रहे होंगे उनको set up करके front end के project को finalize करेंगे उसके बाद उससे next video में हम back end के project को set up करेंगे वीडियो को like share and comment करें चैनल को subscribe करें मैं आप से मिलूँगा next video में तब तक के लिए अज़ाब आपके से don't forget to like this video and also subscribe to my channel इसलामालेकुम मैं हूँ एसन मेहमोद and welcome to zyons यह हमारी सीरीज की दूसरी वीडियो है इस सीरीज में हम एक newspaper की app बनाएंगे जिसमें front end हम the xas के साथ बना रहे हैं और back end हम लारावल के साथ बनाएंगे आज की वीडियो में हम front end project को सेट अप करेंगे एक react.js के project को सेट अप करेंगे और उसमें जो packages बगारा हम यूज कर रहे होंगे उनको सेट अप करके project front end project को finalize कर लेंगे और उसके बाद next video में हम फिल back end project को finalize करेंगे और तिर हम proper recording से start करेंगे और front end की UI की screen बनाएंगे और back end की functionality को बनाएंगे चलते हैं वीडियो के तरफ कि स्टार्ट करने के लिए मैं यहां पे chrome browser को open कर लोंगा और यहां पे last time मैंने यह आपके साथ शेयर कर दिया था इसका link जिसके तरू कि आप इसको open कर सकते हैं इसका short URL एक दफ़ा मैं फिर open कर देता हूं यह short URL है इसका zions.com slash newspaper app development course इसको आप open करेंगे तो यह जो document है आपके पास open हो जाएंगे और बाकी जो links हैं वो इस document में available है अब हम अपनी जो react.js की app है basically आप रियक्ट.js की आप काफी तरीकों से बना सकते हैं कोई wallet plate यूज़ कर सकते हैं wheat यूज़ कर सकते हैं और भी काफी कुछ यूज़ कर सकते हैं मैं basically जो react.js की app बना रहा हो गाँगा वो ionic यूज़ करके बना रहा होगा terminal open करेंगे और आयोनी क्लिक के सर्च करेंगे तो आपके पास कुछ इस तरह की output आने चाहिए अब यहां से हम next एक folder में चले जाएंगे जहां पर कि हमने यह app बनानी है तो उसके लिए मैं क्योंकि यह रियक्टचेस की app है तो मैं रियक्टचेस के projects में आ जाँगा और क्योंकि यह जाएंस की app है तो मैं जाएंस में आ जाँगा और उसमें यह folder मैंने पहले ही बनाया होगा है जिसमें के यह folder खाली है इसका नाम हम copy कर लेंगे और इसको delete कर देंगे और इसमें terminal को open कर लेंगे अगर आप windows में है तो cmd को उस folder में open कर लें और ionic start यह मैंने बिसकली यह command को start करने के लिए wizard को no कह दें उसके बार यहां से react.js और project का नाम मैंने जो copy किया था वो यहां से blank select करूंगा और उसके बार यह basically जो है packages और इंस्टोल करेगा और that's it यह सारा काम करेगा जब तक यह finalize हो रहा है तब तक हम next move करते हैं और यह choose कर लेते हैं कि हम basically जो UI component library है वो कौन से use कर रहे होगे आप यह argue कर सकते हैं कि हम ionic को यूज कर लें no.ionic काफी अची है लेकिन इसमें ना recently एक से दो issues आयो हुए है जो के है के जो अभी project start होता है तो मैं आपको दिखा भी दोंगा ionic CLI और ionic framework basically अपना router प्रवाइट करता है जो के ionic router react के लिए और वो आउटर अभी react router 6 version को support नहीं करता एक तो यह इसकी major वज़ा है मेरे ना चूज करने की और उसके इलावा इसके कुछ components में select के component में और भी बाकी एक दो components में issue आते हैं जब basically हम ज़रा complex UI में जाते हैं जो के मुझे previous एक दो project में face हुए थे इन दो चीज़ों की वज़ा से मैंने ionic CLI को इस course के लिए choose नहीं किया बलके जो UI library हम इस course में use कर रहे होंगे वो है Redux UI हम आप इसको open करेंगे search करके और यह आपके पास आजएगा यह basically काफी कहलें के freehand UI है इसमें बहुत ज्यादा customization हो जाती है और काफी यह basically ना popularity की तब जादी है और इसमें उस तरह के issues भी नहीं है यह सिरफ और सिरफ यूआई को basically deal कर दी है यह आईनिक framework की तरह नहीं है कि जो के बहुत ज्यादा चीज़ों को deal करने कोशिश करदा है यह सिरफ UI को deal करदा है once again यह मेरी personal preference है और इस project के लिए मैंने इसको चूज किया आप चाहें तो आयनिक को यूज कर लें material UI को यूज कर लें जिसको मर्जी यूज कर लें उससे end result की look and feel में फरक परेगा लेकिन बाकी अगर आप follow करेंगे चीज़ें तो as such कुछ फरक नहीं पर नहीं तो हमारा यह यह कंपीट हो चुका होगा इसको नो कह दें यह बैसिकली अहनिक CLI को मैंने इस वज़ा से यूज किया है क्योंकि यहां पर मैं आपको उपन करते दिखाता हूं सॉरी मुझे इसको दुबारा उपन करना पड़ेगा वो यहां भी आके इसमें मैं आप टर्मिनल उपन कर देता हूं और इसको कोड इडिटर में उपन कर देता हूं इसको चूज करने की वज़ा यह है कि यह बिसकली साइपर्स को सैट अप कर देता है जस्किस अगर आपने टेस्टिंग करनी हो एसलेंट टाइप स्क्रेप्ट वीड काफी चीजों को हमारे लिए सैट अप कर देता है हमारा प्रजेक्ट बिसिकली क्रिएट हो गया नेक्स अब हमने इसे सैट अप करना है जिसमें कि हम आयुनिक को सबसे पहले जितने भी पैकेजज और आयुनिक का जो प्रजेक्ट में बेसिकली रिफरेंस है उसको खतम कर देंगे यह हम नेक्स करेंगे स्टार्ट करने के लिए मैं यहां पर पैकेश.json को उपन आड़ लोंगा और यहां से आयमी के जो पैकेजिस हैं उनको अनिंस्टोल करदोंगा जिसमें के यह दो पैकेजिस हैं और टाइप्स के पैकेजिस को मैं मूफ करदोंगा नीचे क्योंकि टाइप से डेवलपमेंट होती है production dependencies नहीं होती और icon इसको भी मैं निस्ट्रोल कर दूँगा क्योंकि हमारे पास दीडेक्स UI में icons है otherwise अगर हमें ज़रूरत होगी तो मैं एक old package है वो आपको recommend करूँगा ओके यह basically मैंने extension की हुई है just in case अगर आप interested हैं कि यह कौन सी extension है तो यह basically npm outdated यह मुझे काफी पसंद extension है यह basically जब मैं package.json को open करता हूँ तो मुझे बता देता है कि कौन सा project sorry कौन सा package outdated है और मैं यहां पर बहुत ही easily उस पे hover करके quick fix में जाके यहां तो उस specific project यहां तो specific package को upgrade कर सकता हूँ उसके latest version पर यहां फिर यह नीचे option देता है कि सारे packages को update कर लो और excluding major मैं इसके क्लिक करूंगा और अब फिर मैं major project यहां पर इसको update कर लोगा इसी तरह मैं नीचे आउँगा और यह basically थोड़ी से time लगेगा इसको save करते हैं वाफिज आते हैं close करके दोबारा open कर लेते हैं एक अपा और hopefully अब यह मुझे option देगा कि मैं सब को ही update कर लूँ दो तिन दफ़ार try करना परेगा कभी-कभी यह सब को update यह अब इसने option दे लिया तो मैं सब को update कर लूँगा और that's it इसी तरह मेरी सारे packages update होगे मैं एक रफाह आयूनिक को यहां पर search कर लूँगा यहां पर आयूनिक लिखा हुआ क्योंकि हमने पूरा लाप्स भी रिमूफ करना है तो हम इसको भी update कर देंगे news paper sorry app developed using react.js and ladawell developed by अहसंन महमूद manager at zyons ओक्य यह लूब यह हमने इसको नाम दे दिया यहां पर यह नाम okay है बाकी चीजे मुझे okay लग रही है okay इसी के साथ इसको मैं close कर दूँगा और next मैं यहां पर project में क्योंकि मैंने यह package रिमूफ कर दी है तो मैं सबसे पहले इसमें project में npm install करूँगा और मैं यहां पर npm की जगा pnpm यूज कर रहा हूं उसका सरफ benefit इतना है कि यह basically एक centralized location पर जो packages होते हैं को इंस्टॉल करता है जिसकी वजह से जो install और same project को इंस्टॉल करते वक्त मेरा जो install टाइम है वो काफी कम हो जाता है आप इसको further study कर सकते हैं अगर आप npm या यान को भी यूज कर सकते हैं या बंद को यूज कर सकते हैं मैं अभी इसको यूज कर रहा हूं यहां पर वाफिस आएंगे और अब मैं यहां पर ionic को सर्च करूँगा ओके यह basically अभी इसमें है इसको मैं भी देख लेता हूं वहां से remove हो जाना चाहिए था मैं उसको अब ही यहां पर ionic के ही mention है ओके इसको बार में देख लगे हैं next यहां पर आते हैं यह हम इसकी ID को अपडेट कर देंगे com.zions.newspaper और उसके बाद यहां पर इसको अपडेट कर देंगे news paper app और इसी को कोपी करके मैं यहां पर देना है that's it इसी के बाद इदर आ जाएंगे यह basically extension नहीं चाहिए तो इस section कोई मैं उड़ा दोंगा यहां से manifest में आके यहां पे भी यही नाम और यहां पे भी यही नाम और उसके बाद यह अब code में चला कर ठीक है code में आ जाएंगे और यहां से start करेंगे क्योंकि आप यह देखें पहले यह react router version 5 यूज कर रहा था उसमें redirect का component है था और क्योंकि अब मैंने इसको latest version पर अपडेट कर दिया है तो redirect का component है वो remove हो चुका है और react router 6 बहुत ही अच्छा है basically मुझे personally दो ही router अभी पसंद है एक तो react router 6 है version 6 वो काफी अच्छा है यहां फिर 10 stack router 10 stack router को पसंद करने की वज़ा यह है कि उसमें basically जो url search parameters होते हैं वो बरे अच्छे control होते हैं जो के react router 6 में मुझे manually control करने परते हैं लेकिन इस project के लिए अच्छा है कोई इतना मुश्किल नहीं है तो हम react router के साथ ही चलेंगे और वो आपके लिए भी सान होगा आपको एक और नहीं चीज़ नहीं सीखने करेंगी अभी करिए वो उसके लिए मैं फिर कभी वीडियो ना रूँगा यह सारा भी रिमूव हो जाएगा यहां तक यह सारा और यह भी और यहां पर अभी के लिए मैं यहां पर लैट्स दे सर्फ एक एच्छवन एट कर देता हूँ working at least working और बाद में पर आम उसको यहां पर यह हॉम को यूज़ करने हैं हमारे पास हॉम में इसको प्लोज किया हॉम में यहां पर यहां पर यहां पर इसको रिमॉफ कर देख और इस तरह css में क्या है कुछ भी नहीं कंपोनेंट्स यहां पर यह आनिक है और इसी के साथ मेरे ख्याल से यह ठीक होड़ ओके एक दफार प्रजेक्ट को स्टार्ट करते हैं उससे पहले देख लेते हैं आईउनिक जो है अभी सिर्वर से विसमें है तो इसको बैसिकली मैं यह करूंग कि इसको एक दफार डिलीट करके मैं चाहता हूं कि मैंने करना रेफ्रेंस पूरी तरह रिमोग हो जाए ओके पी एम पी एम इंस्ट्रॉल एट से यहां पर यह किसी और की जासे आरहा है यह हुआ और लेट सी आओके यह बिन एक ख्याल से यह किसी यहां चलें देख रहते ह किसके वजासे आरहा है आयमिक सी एलाइ पर लोगा यह बैसिकली ओके इससे हमें वैसे कोई फरक भी नहीं पढ़ने वाला तो इस वजा से इसको भी रहने लेट को स्टार्ट करते हैं प्रजेक्ट को यहां पर स्टार्ट करने के लिए जो हमारे पास कमांड है वो डैफ टी आर्ट की शोर्ट फर्म मेंने एक हुई है बहुत अफ्रबी सेम रिजसल्ट आएगा एनन लिकंगा फिर भी सेम और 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 पुरा आपने अब्बास नहीं बनाया हुए अधर आप यह बनाए बना लिए इस की वीडियो जायों के यूट़्ुब चैनल पी है कि आप किस तर सकते हैं उसके बाद हम इस URL को विजिट करेंगे और हमारे पास एप रन नो रही है मैं एक दफ़ा देख लूँगा कि लोकल स्टोरी कंसोल में कोई इश्यू तो नहीं हारा ओके यह कंप्लीट हो गया नेक्स्ट अब हम मूफ करेंगे और बिसीकली इसमें रैडिक्स यूई का पैकिज इंस्टॉल करेंगे कंटीनियो करने से पहले क्योंकि यहां पे हमने काफी यह चेंजिस किया हुए है और प्लीज मैं आपको स्ट्रॉंगली रिकुमेंड करता हूं कि जब भी आप इसी प्रजेक्ट पे काम कर रहे हो तो प्लीज उसमें गिट को जरूर सैट अप करें आरनिक्स यहला इने हमार प्लीज को कमेट करते जायें । हिस्ट्री पनाव रगाकर यहां पर मैं इसकी हिस्ट्री को मिनटेन कर लूंगा और कमेंट कर दोंगा और यह स्टेटस कम लेन होना चाहिए अब मैं यहां पे इसमें आ जाओंगा और इसके गेटिंग स्टार्टिट में आ जाओंगा मुझे इसकी जुरूरत है यहां पे मुझे कुछ पैकेजिस की जुरूरत है तो मैं एक दफाई इंस्टॉल कर लोगा और वन्स अगें मैं पी एंड पी एम यूज़ करता हूँ यह उसके इलावा मुझे इसमें मैं बेसिकली नीचे आ जाओंगा जो चीजें मुझे इसमें रिक्वाइर हैं वो मैं एक साथ ही इंस्टॉल कर लोगा ता कि मैं बार-बार मुझे वो चीजें ना करें मैं प्लेमिट्रिस में आ जाओंगा उसके इलावा कलर्स और आइकॉन्स और यह बिसिकली हर एका इन विज्वल है जैसे कि मुझे जिस चीज की ज़रूरत परेगी थो कलर्स हैं कलर अगर बैने कही तो उसकी ज़रदव पर फ्रेज्वड परेगी ब्राक्स में आये यह पैकज लेड़ार इसका इसके स्मॉल स्मॉल पैकेज़ें तो आपको फॉफुली इसका कूल मस्का नहीं होगा आइकॉंस यह आइकॉंस हैं इसके बैसिकली अगर आप यूज़ करना चाहें तो इसलिए मैं उनको पहले इंस्टॉल करें और इसके लावा बाकी चले हमने जब जब जरूरत होगी तब हम उसे इंस्टॉल कर लेंगे अभी के लिए एट लीस्ट हमारा काम चल जाएगा इसक बैसिकली यह रेटिक्स यूई हमारी यहां पे इंस्टॉल होगी है मैं यहां पे सिर्फ और सिर्फ आपको यह सिंपल सा जो फ्लेक्स बॉक्स है इसको लगा के दिखा दूँगा ताकि इसको हम देख सकें और उसके बाद नेक्स हम जो रियक्त रॉटर 6 क्योंकि अभी हमा प्लेक्स बैसा तो यह यहां पे फॉफ फॉली इंस्टॉल हो चुका होगा जी हो गया ओके यहां पर आउंगा और इसमें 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 आजा है इसको ऊके जब आप यह पैकेजिज इंस्टॉल करें और आपको इस तरह जैसे मुझे और अजरा ना मिले तो इसे फाइलों को क्लोज करें और कंट्रॉल शिफ्ट पी और री लोड कर लें डिवैलपर री लोड विंटो उसके बाद एक दफा फिर इसको उपन करें किसी टीएस फाइल को यह एक्सेंशन वगयारा बिसिकली ऑटो री लोड जब न्यू पैकेज़ें स्टोल करते हैं कभी-कभी काम नही इसको देखर अरे लॉड टाल कुछ दार सॉट कर देखिए मॉस परबुली ऐससे मस्ले हो जाते हैं इसको मैं रिमोट कर दोँग चृ Vous कि यह से अभी कर रहे हैं और अगर अभी मैं यहां पर आकर रिख्रेश कर दूंगा तो इस तरह हैं लेकिन हमें इसका जो रिजल्ट है वह ज़रा तो चाहिए तो उसके लिए हमें बैसिकली यह थीम का कंपोनेंट एट करना पड़ेगा तो यहां पे मैं एक पहले फाइल बन मैं इसको पूरे पाफी का लूग है यह धोंगया और इसको मैं सरफ कहाड़ूगा एप एंट्री पोइंट और यहां पर बेसे कली है यहां के मैं कर अझा की और उसमें यह और चले फेले इसे आप ग्शा दीप्राइब हुआ एफ आप इन्टीपॉंट को भी यहां पर में सिर्फ एप एंट्री पॉइंट आएगा और यहां पर यही आगा यहां पर रिफ्रेश करेंगे अभी भी बिसिकली खासा फरक नहीं परा सॉरी मैंने इसकी CSS ने इंपॉर्ट की यहां पर आएंगे और उपर इसके फॉरन बाद यह चीज़ जरूरी है और यहां पर आएंगे एप एंट्री पॉइंट और यहां पर और होफ़ुली इसके साथ आप देख सकते हैं कि यह इसका जो स्टाइलिंग है वो एटलीस पहले से बेतर होगी अब यहां पर मैं आपको मज़े की चीज़ दिखाता हूँ क्यों आजकल मुझे इतनी अची लग रही है और ओवर राली अची लग रही है यहां पर हमारे पास इसका एक बड़ा प्यारा सा कंपोनेंट है जिसको के इन्होंने अविशली बताया भी होगा है सारा मैं कोई अपने से नहीं बता रहा यहां पर यह थीम पैदा है आप इसको पक्रें एप एंट्री में आएं और सिर्फ इसको यहां पर प्लेस करें और इसके साथ देखें क्या हमारे पास आता है यहां पर आए यह हमारे पास एक पैनल सा आगे और देखें कि क्या होता है मैं यहां पर क्लिक करता हूं और हमारी याफ का कलर वगारा चेंज हो गया और यह परसिस्ट करना है तो आप यहां से कोपी करके वैली को पेस्ट कर सकते हैं वह भी मैं दिखा दोंगा लेकिन अभी कंटिनु गरते हैं यह डार कर दिया डार्क मोट और आप देखें के पूरे यह नहीं किया और उसके बाद थिर उसके मसले की वजासे मैं आप यहां पर देख सकते हैं यह मैं सेव करता हूं रिफ्रेश करता हूं यह हो गया है जो डार्क मोड है वह कैसे होता है बिसिकली परसिस्ट वह अपेरेंस से होता है और वंस अगें यह सारा कुछ मैंशन है ड हो तो प्लीज जरूर कमेंट करिएगा कमेंट सेक्शन में मैं जरूर उसको एक्स्प्रेंड करूँगा ओविएस्ली इस पूरी आप को तो हम बनाई दे होंगे लेकिन मैं पूरी यूई लाइपरेडी तो एक्स्प्रेंड नहीं कर सकूँगा तो अगर कुछ रह जाए और तो आप उसको ट्राइ करें आपसे नाख हो रही हो तो प्लीज जरूर मेंट सेक्शन में मैं उसको एक्स्प्रेंड कर दोगा ओके मूव ओन करते हैं नेक्स अब हम राउटिंग को वाफिज ले आते हैं अपने वह एप में कि अगर कि अगर के तो वाफिज आते हैं यहां पे और इसके लिए सबसे पहले मैं और फाइल यहां पर बना लूँगा और उससे पहले वन सगें आप मुझे देखने होंगे मैं काम क्योंकि तुरह आपको एक्स्प्रेंड करने के लिए जो एटेंशन है वो डावर्ट हो है लेकिन परिसनली जब मैं काम कर रहाता हूं तो इस चीज की अटलीस मैं पूरी कोशिश करता हूं कि जब भी एक बेसिकली जो कहलें कि सिग्नीफ कंट चेंज करने लगां तो उससे पहले मैं कमिट जरूर करूं तो प्लीज इसके जरूर हैबिट बनाएं जब आप इन त और तो बहुत इमोजें से अट कर लिया करें चले अपना मैसेश पड़के कभी खुद ही बंदा कुछ हो जाता है ओके यहां पे एप राउटिंग यहां राउटर वट्सरावर जो भी आप कहना चाहिए राउटर क्या दें क्योंकि इसमें से राउटर एक्सपोर्ट हो रह जो के होगा क्रियेट ब्राउजर रॉटर वन्स अगें यह वी 6 है वी 5 नहीं है वी 5 में यह नहीं था यह रिसेंटली एड़ हुआ है वी 6 में और यह बरा जबरदस्त है इसमें बेसिकली आप राउटिंग को इस तरह अबजेक्स के साथ कर सकते हैं मुझे सिरफ जावा स् तो इसके साथ कर ला हूँगा आपको अगर यह अच्छा ना लगे तो आप इसका दूसरा तरीका यूज़ कर सकते हैं जो कि मैं शो कर देता हूं एक लिस लेकिन हम कंटिन्यू इसके साथ ही करेंगे वो होगा ब्राउजर मैं यह रिकमेंट नहीं करूंगा आपको कि आप बैसिकली इसको चूज़ करें इसमें भी एक और तरीक है और फिर वाफिस उसमें आते हैं यह वाला तो सबसे असान है ना यह बैसिकली आप इसका वो कर लेंगे कंपोनेंट बनाएंगे और उसमें ब्राउजर राउट करेंगे और इसमें लाउट्स कर लेंगे लेकिन यह मैं आप रिकमेंट नहीं करूंगा क्योंकि यह ओल्ड हो चुका है इसमें वो डेटा एपियस नहीं है लोडर एक्शन एरर बांडरी वगारा तो यह बिलकु रिकमेंड इड नहीं है वाला जो असान है थोड़ा अगर आप उसको करना चाहें तो आप कर सकते हैं और आप जैक्ट के बजाए आप इसको मैं ख़तम गर देता हूँ आप कह सकते हैं क्रियेट राउजर राउट शुरी राउट आउट्स राउट्स रॉम चिलडर राउट्स प्रॉम एलिमेंट और अब बैसिकली राउट और अलिमेंट जस्ट रूम एक प्रियेट राउट फ्रॉम चिल्डर इसमें आप ज्यादा कर सकते हैं यह चिल्डरन इसमें यह जाएगा और इसमें आप पाथ होगारा एटी सी जो भी आप डिफाइन करना चाहें और राउट को बस इंपोर्ट कर चलने पहले ताकि उसको पता चल दे पाथ एटी सी जो भी आप इसको कहना चाहें और ऐलिमेंट कहना चाहें देस और यह और यह बैसिकली अरे में नहीं आएगा डैरेक्ट आएगा ओके क्योंकि आप इदर कॉमा लगा कि और एक तरीका है अगर आप इसको फोलो पर पर न नहीं जाएं एलिमेंट जो आपको चाहिए वह आप डिफाइन कर देंगे पाथ जो आपको चाहिए वह आप डिफाइन कर देंगे और यसलिए आप चिल्ड्रन वगयरा भी डिफाइन कर सकते हैं अगर आपने कोई डैटा करना है एक्शन डिफाइन कर सकते हैं अगर आपन इस काम्पोनेन्ट में एर्र कम्पोनेन्ट मनाते हैं, ओके यहां पे एर्रस एंड एर्र Boundry X.ps और यहां पे अभी के लिए मैं इसको simple रख रहा हूं बहुत सब्सक्राइब इसको बाद में हम improve कर लेंगे लेकिन अभी के लिए हम इसको इतना simple हो सकता हूँ प्रमाइस को simple रख रहा हूँ ओके यहां पे मैं सिल फोच सबक्राइब हारा हूँ heading जो के मैं दर से लेके आ रहा हूँ something went wrong जतना simple हो सके और आप इदर से export कर सकते हैं और अगर आप basically default के fan है तो आप पर export default कर सकते हैं जैसे आप हो गतर लिए यहां पे हम इसको कर लेंगे okay और अभी यहां पे बिसिकली डैलिटिव इंपोर्ट्स आ रही हैं तो यह चीज़ हम next tackle करेंगे once again हम कोशिश करेंगे कि इसमें जितनी best practices हो सके use करें ताके at the end जो हमारा end result आए वो best आए ओके यह हमारा हो गया यह राउटर हो गया और हम आ जाएंगे वाफिज एरल बांडरी हमारी होगी एप में आ जाएंगे अब एप में हमें entry point entry point में हमें basically let's say के अब हमें entry point में theme और यहां पे अब हमें home नहीं चाहिए हमें बलके router provider चाहिए जिसमें के हम router देंगे और जिसमें हम app router को add कर देंगे और यह हमारा finalize होगे और home को यहां से skip कर देंगे यहां पे entry point आ रहा है ओके और यह में में जाके यहां पे insert all है यह चीज़ मुझे पसंद नहीं है कभी कभी basically गलती से चीज़ नहीं मिलती तो बहतर है कि हम confirm करने बजाए इसके कि हम के क्यों के मुझे पता है और यह चीज़ मुझे यह चीज़ मुझे होगी रूट element यहां पे यह लेकिन better safe than sorry और else case में basically आप alert कर सकते हैं console either करवा सकते हैं सिर्फ यूजर को बता सकते हैं कि okay यह जो element root element not found at least better बजाए इसके कि आप ट्राइप को force करें के जी मुझे पता है obviously है लेकिन यहां पे अब हम इसे refresh करते हैं visually कोई change नहीं आया बस routing वाफिस आगई है अगर आप देखना चाहते हैं तो हम एक quickly यहां पर basically एक component बना लेते हैं let's say के out का ही बना लेते हैं क्योंकि हमें out के बाद में pages चाहिए होंगे तो और register okay यहां पर मैं एक convention आपको clear करता जाओं continue करने से पहले कोई भी ऐसा page जिसमें tsx की file होगी मतलब के जो direct component की file होगी उसका जो फोल्डर का नाम होगा वो capital होगा और उसके चाहिए पेरेंट कंपोनेंट हो यहां जो भी उसमें इंडोईशल कंपोनेंट हो जिसमें सिरफ ts की file होगी यहां tsx की file नहीं होगी इस sense में ले ले उसका जो फोल्डर का नेम होगा वो small में दे ओके यह हम pattern फोलो करेंगे यहां पर मैं सिर्फ फुट सिर्फ इसे quickly और इसके लिए मैं इसको कॉपी करूंगा थाक में काइंट से मुझे और इसे मैं कहता हूं का सुरी इसको मैंने रिजिस्टर करें मैं अभी अभी अबाउट करेंगे यह पेज है once again यह मेरी कन्मेंशन है कि मैं पेज के आगे इसके साथ चलें हम एत लीस जो डोराउटस को ट्राई कर लेंगे जो चीवात है element मुझे कुँन सा चाहिए element मुझे चाहिए रिजिस्टर पेज का और बाकी मैं अधर से कोपी करने के लिए यह मुझे रिजिस्टर पेच आई और और यहां पे मैं पेज एक एड़ सोरी बटन एड़ कर लेता हूं जो कि मुझे वहां पे लेकिए जाएगा यह पहले ही बटन है तो इस पे आन क्लिक पे हम हैंडलर अधनल कर लेते हैं और उसके लिए आप मुझे नैविगेट किये चाहिए योज नैविगेट और हम यहां पर नैविगेट कर देए और पर का रिजिस्टर पर होफिली काम करेगा और कर दाए उमीद नहीं थी लेकिन काम कर रहा है चले अच्छा होगी है नेक्स अब एक बड़ा ही मज़े का कॉंसेप्ट करने जा रहे हैं जो के है तायप स्क्रिप पास अगर आपको पहली पता है तो आप नेक्स पास को स्क्रिप करके उस से अगले पार्ट पर जा सकते हैं अगर नही जिशा की तरह एक लिए कोड़ की तरह कंटिन्यू करने से पहले कमिट कर लें प्लीज और अब मैं शोर्ट फॉर्म से यूज कर रहा हूं पहले मैं पूरी कमांड लिखता था अब मैंने शोर्ट कट यूज किया जो के जी है अट लीस मेरे सिस्टम पर मैंने अट कियो आप लीज देख नीजेगा यूट्यूब चैनल पर पड़ी है जायोंस के उसमें मैंने अट कमिट के लिए और मैंने से मैसिज देना है यहां पर राउटिंग एड़िट नेक्स्ट अटिएंग ड़ा टाइप स्क्लेट पार्स को अगया कंटिन्यू करते हैं नेक्स्ट अब हम नेक्स्ट अब हम आईड करेंगे टाइप स्क्रेप पार्स को उसके लिए आप प्रोजेक्ट में आजएं और यहां पर मैं एक गफार फिन फाईल उपन गए ताईप स्क्रीप है क्या चीज़ बेसिकली मैं चाहता हूं कि इंस्टेट यह रेलिटिव पाथ की बजाए मैं यहां पर एट सिंबल एड करूं या कोई भी एक सिंबल जो भी मौस्ट कमन एक सिंबल यूज होती है और यह एड सिंबल सोर्स फोल्डर को रिप्रेजेंट कर दियो ओके अभी मैं है उसके बाद बेस यूरल सुरी यहां पर डबल कोर्स यूज है बेस यूरल सेम लास्ट ली पाथ जो के होगा जो सिंबल आपको चाहिए वन्स अगें एट ही रखिएगा एक्सपेरिमेंट करने की ज़रत नहीं है और स्टैरिक मतलब कि एड के बाद जो भी है उसको मैप क दो सोर्स के बाद उस चीज को मेंकि एड जो है वो रिप्लेस हो जाएगा इस पाथ के साथ और बाकी बेसिकली स्टैरिक अपने स्टैरिक के साथ रिप्लेस हो जाएगा यह हुआ लेकिन अभी कंप्लीट नहीं हुआ अभी यह चीज टाइप स्कृप्ट को तो समझ लगी ह लेकिन जो हमारा built engine है वीट जो है उसको समझने लगी उसके लिए हम इसमें आएंगे इसकी configuration file में और यहां पर हमें basically एक resolve factor करना परेगा जिसमें alias add करना परेगा जिसको हम कहेंगे कि add symbol जो है और once again इसको यह कर दो इसको resolve आपने करना है path.resolve और sorry path को पहले import करना पड़ेगा import path sorry path from path resolve sorry और यहां पर अब मुझे पहले काफी simple होता था यह यहां पर अब मुझे third name चाहिए basically यह current directory का नेम चाहिए और उसमें मैं बाद में कहा दूँगा कि source में जाना that से यह काफी simple है लेकिन यहां पर जो मुझे है वो यह डर नेम की है तो इतना मुझे नहीं है लेकिन यह आपको कहलें कि याद पिरना परेगा यहां जैसे भी है from URL और URL को लाने के जाए आप direct वो function लें है जो हमें चाह this और इसमें basically अब URL देना है तो वो आजाएगा हमारा basically import क्योंकि अब जो latest आगया है यह module टाइप उसमें meta.url अब आप direct to bo process को यूज नहीं कर सकते हैं और यहां पे हमारे पास file path आगया इस file path से अब हम directory name या directory path को बना सकते हैं काफी simple है path dot der name यह function है जिसमें के हमें इस file का path दे रहें और that's it यह जो error है यह basically वीट का अपनी configuration का error है at error नहीं है लेकिन at least file चोई यह करती है और यहां पे आप देख सकते हैं कि अब वीट को भी समय लगगी है क्योंकि मैंने किस तरह resolve करना है और go करेंगे चल रहा है इसी के साथ अब हम जो हमारे imports हैं उपडेट हर देंगे at और यहां पर भी at इसका फाइदा यह होगा कि अगर हम इसको फाइल को ठाकर कहीं और भी रख देंगे तो यह जो इंपोर्ट हैं वो सही रहेंगी यह काफी अच्छा लग और अभी के लिए test क्यूंकि हम नहीं लिख रहे तो इसको मैं इस फाइल को डिलीट कर रहा हूं की इससे वड़गों कि इस य नहीं सुट नहीं और इसकेर आव बडलीट लिख ए अब ये अब यह काफी बेकर दन एक दफा ट्राइ कर लिते हैं कि हमारा जो होड़ है वह भी चाहरा है और लास्ट ली एक दफाइस की बिल्द बना कर देख लेख लिए को दो कोड़ी शोट कट एलीस है आप चाहें तो इसको एड़ कर सकते हैं अद आफ पूरी कमाड लेखें पर बैल यहां पर देखते हैं और जी बिल्ड कंप्लीट हो गी है मतलब यह चाहरा है और अगर आप और ज्यादा कंफर्म करना चाहें तो उसका काफी असान तरीक है बिसकली यह डिस्स का पॉल्डर बना है यहां पर वो सर्फ का पैकेज लाके में पासर्फ का पैकेज आ है जी है तो मैं अभी आपको चला की दिखा रहता हूं सी जिस सर्फ डॉट एंड इसका बैसिकली एक क्मांड होती थी जो कि ना एस पीए की तरह भी एफ़ती थी सिंगल यह वन डैश एस सर्फ डॉट डैश एस यह बिसिकली सिंगल पेज आप की तरह इसको बिहेव कर लाएगी और यह 1000 पर चलेगी है 3000 पर यह चला है यह रिप्लेश करेंगे और यह बिचार तो लाट सिट इसको क्लोज कर दें बस यह डैमो कर पर दिस था ओके इसको ए चुके हैं उनको लिख लेते हैं सबसे पहले हमने बिसिकली अपना प्रजेक्ट क्रियेट किया था उसके बाद उसमें से आरनिक को रिमॉफ किया था उसके बाद हमने Redix UI को एड किया था उसके बाद हमने जो रॉटर था उसको एड किया था और TypeScript पाट सब हमने एड कर लिए ओके उसको हम कमिट कर लेते हैं और उसके बाद देख लेते हैं अगर हमें यहां पर फ्रॉंट एंड में और कोई चीज रिकॉयर है अभी के लिए मैं इसको क्लोस करेंगे और नेक्स वीडियो में हम बैक एंड से स्टार परिंगे बैक एंड के पर प्रजेक्ट को साट अप कर ले इसको कमिट कर लेते हैं यह थी आज की वीडियो आपको आज की वीडियो बहुत इपसंदा यह होगी वीडियो के रिलेटिट कोई भी क्वेस्टन हो तो प्लीज उसे कमेंट सेक्शन में मैं उसका जवाब दोगा वीडियो को लाइक शेर एंड कमेंट करें चैनल को सबस्क्राइब करें इस कोर्स को अपने फ्रेंड्स के साथ फैमिलिंग नंबर्स के साथ और कॉंटेक्ट लिच्स में ज़रूर शेर करें ताकि जो रियाक्ट शीखना चाते हैं या लारावल सीखना चाहते हैं, वो इस वीडियो से फाइदा हांसिल कर सकें और इस कोर्स को फॉलो करते हो वे एक प्रोपर परजेक्ट बना कर अपने पॉर्टपोलियो में एड़ कर सकें और अपनी जोब अचीव कर सकें वन्स अगें चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें और बेल आइकों को जुरूर प्रेस करें ताके न्यू आने वाली वीडियो की आपको अलर्ट मिरता दे मैं आप से मिलूँगा नेक्स वीडियो में तब तक के लिए लिए लापस अब तक हम दो वीडियो है अब तक हम दो वीडियो है अब तक हम दो वीडियो कंप्लीट कर चुके हैं फस्स वीडियो में हमने कोर्स का इंट्रोडक्शन किया था सेकेंड वीडियो में हमने रियक्ट जैस के प्रजेक्ट को सैट अप किया था यह हमारी थर्ड वीडियो है इस वीडियो में हम अपने लारवल के प्रजेक्ट को सैटफ करेंगे और उसके बाद नेक्स वीडियो में हम बेजीकली वाफिस अपनी यृवाइज सेक्षिन पर वाफिस आएंगे और जो हमारी अग्टिस इंज है उसको कम्प्रीट करेंगे चलते हैं वीडियो की तरह वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक रिक्वेस्ट के इस कोर्स को अपने फेंज के साहिप, व्रेंगी वेμपर्स के साहथ और कॉंटेक्ट क्लिस में जरूर शेयर करें, अपने स्टेटिस पे लगा दें, सोशल मीडिया पे शेयर करें, जैसे भी हो सके, ताकि जो लोग आपकी कॉंटेक्ट पर इसमें, लियक्ट जेयस या लारावल डॉयलपमेंट सीखना चाते हैं, वो इस कोर्श से फाइदा हांसिन कर सेके, स्टार्ट करते बेसिकली ये लारावल अपी है नहीं, लारावल, ओके, फर्स्ट रेप साइट होगी, लारावल डॉट कॉम, होफफुली, अकर सेकंड थर्ट पर आज़े तो कोई मसला नहीं, इसको उपन कर लें फिर भी, और गेटिंग स्टार्टिड में आज़ें, यहां पर अब लारा चीजों पर टुटेल में फोकस नहीं कर रहा है, लेकिन अगर आपका कोई क्वेस्टन रह जाए कि अगर आप एक बिगनर लेवल से इसको स्टार्ट कर रहे हैं, तो आप वो क्वेस्टन पूछ सकते हैं, उसके रिस्पेक्टिव वीडियो जो होगी, वो आपके साँ शेयर कर दी जाएगी, अदर्वाइस आप डिरेक्टि उसको जायों के यूट्यूब चैनल से भी देख सकते हैं, कि ये सारी चीजें जो अगर हम इसको मेंशन करें, सुरी, यहां पर यूट्यूब, MPM, Node.js, इसकी इंस्टॉलेशन का प्रोसेस, यह हमने सारा पहले डिसकस कर इस वजह से मैं थोड़ा असा इस कोर्स में स्पीड से जा रहा हूं कि हमने काफी कुछ कवर करना है, तो अगर मैं बेसिक चीजों पर बहुत ज्यादा टाइम लगाँगा, तो एकलिस जो थोड़ा बहुत उसको जानते हैं, उनके लिए काफी मुश्किल हो जाएगी, जो आप Mac OS पे हैं, तो आपका PHP, MySQL, ETC सेट अप होना चाहिए, मैं क्योंकि Mac OS के हूँ और मेरा basically Laravel वायलेट भी सेट अप है, लेकिन मैं कोशिश करूँगा कि चीजों को सिंपल ही रखूँगा, basically Laravel वायलेट की डुमेन भी सेट अप परूँगा, क्योंकि वो Windows यूजर सेट नहीं कर पाएंगे, विंडोस पे Laravel वायलेट नहीं चलता, तो उनके लिए मसला होगा, तो इसलिए मैं Local Host पे दोंगा, और HTTP पे ही दोंगा, ताकि अगर कोई मसला HTTP लोकल होस पे आये, तो वो मुझे भी face हो, और मैं उसका फिर solution भी बता हूँ, otherwise मैं उसको वायलेट पे जा यहां पे हम यहां पर basically इसे close कर देंगे, और यहां पे आप यह कमांड रण करेंगे, यह कमांड basically इस चीज़ को confirm करेंगे, कि अगर आपके पास लालावायल इंस्टॉलर पहले हैं भी इंस्टॉल हो तो फिर भी इस कमांड को रण करने से आपको कोई हार्म नहीं होगा, य और मैं personally इस चीज़ को पसंद करता हूं कि कोई भी नहीं प्रजेक्ट जान इस पहले होगा, तो इस कमांड को एक दफ़ार रण कर लें ताकि कोई मिनियर या पैज अपडेट आई है तो वह हमें मिर जाए, नेक्स्ट अब हमने यह कमांड रण करनी है और हमारा एक प्रज है यहां पे लारवल सर्च करूंगा प्रजेक्स और लायोंस में आ जाएंगा यहां से अब मैंने निवस्पेपर आप में आना है और यह लाहा हैbes सब्सक्राइब उर्भ मिर नाम कोपी कर लोगा और इसमें टर्मिनल को बस्द्राइब खर लो गार में यहां पर अवे यहा को यहां पर मैं कर दोगा यहां से यह मुझसे पूछेगा कोई स्टार्ट चाहिए यह बेसिकली तब जरूरी होगी जब आप फ्रेंट भी लारावल में कर दे हो क्योंकि अमने सिरफ लारावल में इसकी बैक एंड अपिय लिखनी है तो इसकी जुरूत नहीं है नो करेंगे और यह बस इसको एक दफ़ा इंस्टॉल कर लेगा आप अगर पहली दफ़ाइस कमांड को रन करेंगे तो इंस्टॉलेशन में काफी ताइम लगेगा मेरा क्योंकि यह पहले काफी दफ़ा लनों चुकिए इसलिए अल्मॉस्ट हर एक पैकेज पहले ही वेलेबल थ इस प्रचेक्त में शिफ्ट करेंगे नियूस्टिपर और उसके बाद इसको ऑपन कर लेंगे अब हमारी यहां से बात स्टार्ट होगी ओके प्रज्जЕК्ट हमारा क्रीट हो चुक है नैक्स्ट अब हम इस प्रजएक्त को एक दफ़ा गो धूज़ करेंगे और उसके बाद फिर हम इसमें अपनी पहली API लिखेंगे और उसको पोस्टमैन के साथ टेस्ट करेंगे कि लाडावल का प्रजेक्ट अगर तो आपने पहले काफी दफा देखा हुआ है तो ऐसे जिसमें अभी गो तुरू करने के लिए कुछ नहीं है क्योंकि ने कोई चीज नहीं है लेकिन आपको इसका इंट्रॉडक्शन दिये देता हूं अगर आप एक पिकनर है तो अदर्वा सबसे पहले अप का फोल्डर रहा है जिसमें के बैसिकलि एत्टीप का फोल्डर रहा है मेंली हम जो अपना लॉजिक बैसिकली एक ट्रॉजिक होगा वह यह पे वाइल और फोलडर ना आ कि उसमें लिखते हो गी कि और उसके लिए हम रिसोर्स इज मिनाएंगे जो के इसी वोड़र में रिसॉर्स्स का फॉल्डर बनेगा और उसमें आए-गे और अगर हमें कहीं पे जरुरत होगी तो हम कुछ मीर्वियर भी बनाएंगे जो के मिडल वेल के फॉल्डर में उसके बाद जो हो सकता है हम कुछ config keys add करें या उनको change करें database में हमारा main काम होगा क्योंकि हम migrations को add कर दे होंगे seeders को add कर दे होंगे even हो सकता है factories को भी add करें ताकि fake data create कर सेखें otherwise हम सिर्फ migration को mainly migrations हम ज़रूर add करेंगे क्योंकि हमारी requirement है हमने basically user जो टेबल है उसको accordingly set करना है अपनी अप्रोडिंग लिए migration अगर add नहीं करेंगे तो इसको add करें public folder इसमें सर्फ basic files है जो के app की serving के लिए यूज होती है resource का folder तब बहुत ज़रूरी होता है जब आप front end Laravel की app में रखें हम क्योंकि इसमें front end नहीं दखते होंगे इसलिए हम इस फोल्डर को ज्यादा नहीं देखते होंगे इसमें HTML CSS sorry blade templates होते हैं Java script or CSS हम इसको नहीं देखते होंगे इसको हम बहुत खासी देखते होंगे जिसमें वेब में एक general basically wild card redirect का देंगे अपने front end एंटे और API में basically हम यहां पर सारा काम कर देंगे और that's mainly it उसके इलावा क्योंकि हम फाइल अप्लोडिंग या इस नहीं कर दी होंगे तो इस वजा से स्टोरीज या दूसरी चीज़ों का भी टेस्ट करने की जो होते है इन्वी कीज यह basically हमारा इसके लिए आप सबसे पहले हमें इसकी डेटावेस के सेटप के लिए यहां पर रहा है और basically आप सिंप्ली मैक या विंडोस दोनों में सिंप्ली वैंप को यहां जैंप को डॉनलोड करके इंस्टोल कर सकते हैं जैसे मैंने बताया कि मैंने लारवल वालेट को किया हुआ है तो मैं सिर्फ डेटावेस उसकी यूज कर रहा हूंगा क्योंकि मैं लादाएक सर्वर नहीं चलाना चाहता है तो इसके लिए मैंने पी एचप माई एडमन डॉट टेस्ट इसको सैटप किया हुआ है यह लिटरली बिलकुल सेम है जैसे कि मैंने एवन मेरे पास ये भी है त तो मैं इसको भी चला सकता हूँ तो मुझे सिर्फ पर सिर्फ ये डेटावेस का सर्वर चाहिए इस वजह से मैं सिर्फ इसे यूज कर रहा हूं और वालट का यहां पर कोई काम नहीं है रूट पासवर्ट उसके साथ एंटर कर लिया और यहां पे अब मैं एक डेटावेस क हैं और इसको बियूब इसको डियूम यहां पर अपडेट ऒ़़णा को ये बाकी लिट्ल सेम है सोही है यहां पर आके इसको बिसकली मैं ख्रोज करोंग्जांगे यहां पर पी एच्पी माई फुल कमांड लिखते रहने का फाइदा ही है कि वह बूदती नहीं है लेकिन शोर्ट कट का फाइदा ही है कि चलने जड़ा चल्दी हो जाता है तो दोनों चीजें करते रहा करें ता कि बूले ना यह डैटाबेस तो गयरा सेटप बोग रही है नेक्स्ट अब हम एक इसमें एक चोटी सी बेसिक एपिये बनाएंगे और उसको सिर्फ पॉस्टमें के साथ उसकी बेसिक टेस्टिंग करेंगे मीन कॉल करेंगे लानावल में एपियेस बनाना बहुत ही सिंपल है आप राउट्स के फॉलडर में आपे और एपिये डौट पी एच पी के फॉलडर में आ राते हैं यहां पे यह बिसिकली यह क्या इसकी राउप में न out शाहिए, उके उसका path क्या होगा, path let's say मैंने कह रही है, test API 1, ये इसका path है, ओके वो करेगा क्या, उसका action क्या होगा, अब action यहां तो मैं यहां भी कह सकता हूँ, okay ये function call होगा, ये basically मैं कह सकता हूँ, वो return क्या करेगा, let's say मैं कह रहता हूँ, वो okay return करेगा, और इसको close करना, ये अब एक API बन चुकी है, सिर्फ इतने काम से, मैंने कहा, okay मुझे एक route साइए, get का, जिसका path ये होगा, और वो ये काम करेगा, that's it, okay मैं postman को यहां पर चला लेता हूँ, postman, okay यहां पर नहीं आरा, कोई मसला नहीं, हम यहां से देख रहते हैं, यहां पर यहां पर पॉस्ट्मेंट स्टार्ट हो गया, यहां पर मैं एक इसकी collection दना लूँगा, इसी एप के नाम से, news, paper, app, react.js, and लाला, course, zions, utio, यह मैंने collection ना ली, और इसमें अब मैं एक folder बना लूँगा, जो के मैं उसको कहा दूँगा, test, apis, इसमें मैं एक request create करूँगा, जो के होगा, test, api1, जो मैंने वहां पर नाम दिया लाँ, अब, यह है कि इसका path पूरा path क्या है, जिनको तो पता है, वो continue कर सकते हैं, उसको complete कर सकते हैं, जिनको नहीं पता, path बड़ा ही simple है, जब हम Laravel की app को run करते हैं, जो के मैं अभी करके दिखा देता हूँ, php artisan, sir, पुरी command लिखके दिखा देता हूँ, php artisan, sir, यह command है, इसको थोड़ा भी कर देता हूँ, आपके इसानी के लिए, यह करेंगे तो यह चल जाएगा, इसका shortcut मैं यूज कर देता हूँ, पी, ए, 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 और पी, ए, मीन, php artisan, मैंने इसको देता हूँ, अब यह basically इसका path है, जो के project का path है, जिस पे project शर्थ, तो इसे मैं सबसे पहले इसके basically environment variables में आउँगा, एक environment को create करूँगा, और इसको let's say मैं कहता हूँ, news, paper, app, environment, v1, ओके, यह मैंने इसको नाम दे दि और इसमें मैंने कह दिया backend URL, और, sorry, इसमें अंटर ने था करना है, यह इसका path आगया, that's it, अब, यहाँ पे आके, मैं, इनको use कर लूँगा, और यहाँ पे यह नहीं आ रहा हूँ, उसकी वज़जा यह कि मैंने environment select ने जिया, मैं यहाँ से environment select करूँगा, अब जब यहाँ आउंगा, तो यह basically मुझे यह backend URL दे रहा है, और इसके अगर होवर करेंगे तो उसका path वगयरा भी दिखा देगा कि उसकी value कि है, उसके बाद, अगर आप इसको ऐसे ही hit कर देंगे, तो आपके पास जो laravel की app है, वो return हो जागी, obviously html के साथ, और यह same वही app है, जो यहाँ from zions कर दें, और refresh करेंगे, यह यहाँ पर हो गया, यहाँ पर आकर send करें, और यह ले hello for zions, mean confirm हो गया कि यह है, अब जो भी चीज़ हम यहाँ पे API.php में लिखते हैं यह laravel का rule है, कि उसके साथ automatically वो slash API, यह लगा रहता है, उसके बाद अब जो path आपने लिखा होगा था, यह यहाँ आएगा, यह अइसे, okay, इसको send करते हैं और आप देख सकते हैं, okay, आरहा है, मैं change कर दिखा देता हूं, okay, from zions कर देते हैं, send करते हैं, और okay, from zions आ और यहाँ पर यह अब है, यह अब है, यह अब है, मेरलब tax है, html, जो भी हाँ करना चाहिए, आपको JSON चाहिए सिंपल आप इसकी जगा रिस्पॉंस सेंड करें और रिस्पॉंस कहरें के जएसं फार्मिट का उना चाहिए और अब इसमें जो मर्जी जास डेरें Let's say, मैं एक object दे रहता हूँ, जिसमें एक data की की है, जिसमें के यह है, यहाँ पर send करते हैं और आप देख सकते हैं, और आप देख सकते हैं, और आप देख सकते हैं, अब इसको थोड़ा सा और बेटर करते हैं, क्योंकि यह तरीका at least मुझे नहीं पसंद दे, ऐसे direct functions का, किसी वज़ा पर basically कोई specific reason होगा, वहाँ पर तो ठीक है, लेकिन हर एक काम के लिए यह काम करना अच्छा नहीं, तो अच्छा काम क्या है कि आप controllers बनाएं, उसका तरीका कर क्या है, आप basically यहाँ पर आ जाएंगे, php artisan make controller, और अब सबसे पहले हम अपनी name space define करेंगे, zions, zions name space में करना है, okay, चाहिए क्या, test controller चाहिए मुझे, और यह controller किस type का है, अगर आपने आगे नहीं करना तो okay है, otherwise आप इसको कह दें कि यह API type का है, क्योंकि मेरा API type कैस वज़ा से मैंने लिए, और यह controller create हो गया, यहाँ पर आके देखेंगे, यह zions में test controller, API type का मतलब क्या होता है, इ इसको two कह देता हूँ, यहाँ पर यह देखें, two create होगा है, और two में अब यहाँ पर इसने कुछ initiate नहीं किया, जब मैंने उसको कहा कि यह API type का था, और यहाँ पर इसकी एक और टाइप होती है, model, उसको try कर लेते है, three, model, let's see, ah sorry, यहाँ पर आप देख सकते हैं, कि जब मैंने API define नहीं की कि यह API type का controller, तो उसको कुछ initiate नहीं किया, कुछ functions नहीं लिथे मेरे लिए, जब मैंने उसको define किया, कि यह API type का था, तो उसने जो default basically sense, default boiler plate था, उसके according लिए इसको initiate कर दिया, क्योंकि एक list का function चाहिए, एक store का create करने के लिए, update का put करने के लिए, और destroy का, यह simple functions है, अगर आप इनको यूज करना चाहिए, कर लेए, यहाँ पर मैं इनको delete कर दूँगा, और यहाँ पर, इस चीज को, मैं, यहाँ पर यह भी delete कर दूँगा, क्योंकि यह test control हो रहा है, तो यहाँ पर सारे functions मैं खुद ही लिख र यह मैंने controller बनाया, और return time, let's say, मैं इसका return type अभी के लिए remove कर रहाँ, return मैं यहाँ से response, और JSON, data, ok, from lions, from control, और इसी के साथ यह complete हो गया, और अब इसको use करने का तरीका का यह है कि आप यहाँ पर, काफी तरीका का रहे हैं, एक यह simple तरीका का यह है कि test controller लिखें, add function का नाम लिखें, कि कौन सा controller है और कौन सा function, और यहाँ पर आएं, send करें, और test controller को पहले, यहाँ पे हमारी API बनती ही है, यहाँ पे हमारा यह controller function डिफाइन हो गया, यह मैं spacing issue clear कर दूँगा, और unused import को खतम कर दूँगा, और यहाँ पे आके अब इसको use करने का क्या तरीका है, यूज करने के 2 से 3 तरीके हैं, जो simplest तरीका वो यह है कि आप यहाँ पे controller को define करें, कि कौन से controller को call करना है, और उसको as a class और कौन सा उसका function आप call करना चाहरें, जैसे कि मैं यह function call करना चाहरा है, तो मैं इसको call कर दूँगा, और उसके बाद मैं यहाँ पे आके, यह अभी ok from zions है, मैं send करूंगा, यह ok from zions from controller हो जाए, दूसरा जो इसका तरीका कार है, वो ज्यादा useful तब होता है, जब basically आपने एक ही controller पे काफी ज्यादा functions को call करना हो, जो कि obviously यह test controller के लिए भी valid हो सकता है, तो उसका तरीका कार यह है कि आप route को get can की बजाए, आप कहते हैं कि route में मुझे controller चाहिए, ok, controller गौन सा चाहिए, वो define आप कर देते हैं, और उसके बाद आप उसको group कर देते हैं, group में function call करते हैं, और उसमें आप routes call करते जाते हैं, उसमें आप individual route में आदेते हैं, जो कि अब इसमें controller बताने की जूद नहीं, आप direct उसको function बता देते हैं, क्योंकि कौन सा function call करना है, that से, इसको तोरा सा अपडेट कर देते हैं, ताकि मैं बता चाहिए, कि यह अपडेट हुआ भी है कर नहीं, to send or to आगी है, ठीक है, हम mostly यह इस बार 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 यह वाला यह उसको पर क्राहिए, क्योंकि यह जरा क्योंकि आप आप एक जाए पर चोटे लेवल के हमने dry का concept यूज की आप नहीं, दो नोट रपीट एओर सेल्फ का, ओके, हमारी यह आपर यह वह बनी है कर दो नेक्स्ट अभार यह लेगा, जो हम यह चाहिए दो से तीन पैकेज़ेस हैं जिनकी जुरूरत है अथंटिकेशन के लिए एटिये मैनेजमेंट के लिए एटिसी उनको इंस्टॉल करेंगे और उसके बाद पिर हम वाफिस आ जाएंगे अपने फ्रेंट एंड पे जो के नेक्स वीडियो होगी और फिर फ्रेंट कंटिन्यू करने से पहले हम यहाँ पे इस कोड को एक तुछा क्लें कर लेंगे यह कमेंट से मैंने आपको बताने के लिए यूज किया था और ऐस सच इतना कोई खास नहीं है इस वजा से हम सच से पहले यहां पे एक निया टैब उपन कर लोंगा इसको एड कमिट कर लेंग नेक्स्ट हमने जो दो पैकेज़ी से एड करने हैं वो है लारावल टैलिसकोप यह चाहिए हमें और दूसरा यह चाहिए हमें सेंटम यह दो चाहिए हम इनको इंस्टॉल करने के लिए मैं यहां से इनकी क्मांड को भी कर लोंगा जो इंस्टॉल कमंड है और सैथ ही को भी क arrकेज़ी कर लोगा यहां से ऐनोंने थोड़ चेंज कर दी है चलें यहां पर दोनों को सब्सक्राइब का जाया यह पहले यह रेङजा है यह साथ हैसके बाद यह भी है यह मैं मैं कमांडumes को चेंज़ करता चाहित ताकि बैसिकली बहुत आजे और यह नोंने डैफ किया हुआ है यह क्योंके बैसिकली हमें सब्सक्राइब के लिए चाहिए तो मैंस में आड़ कर दूँगा ड़ इसके लावा इंस्टॉल माइगरेट माइगरेट भी एक दफार रण कर जाते हैं और उसके लावा इसके लाव करना है यह बैसिकली एपीए मनिटरिंग के लिए यूज़ होता है यह काफ़ी अच्छा टूल है यह मैं आपको भी यूज़ करके दिखाता हूँ बड़ा इसको बाद में भी एक कर लेते हैं यहां से देख लेते हैं यहां से कुछ चाहिए मैं एक दफार एक्मार रण करे अगया यह बैसिकली कोर्स के लिए इसको भी ले लेते हैं यह में ली बैसिकली जो क्रोस साइट स्क्रिप्रिंग एरर आता है उसको रिजॉल्ट रणे के लिए इसको पब्लिश करवा लाद थे हैं पब्लिश करूआने में आज सब्सक्र नहीं मैंनली इसमें हम अभी कुछ चेंज नहीं करेंगे चेंज तभी करेंगे जब जब जरूरत होगी और यह क्या कह रहा है देर्स नो कमांड डिफाइन इंस्टॉल में स्पेस कोई मसले वाली बात में कहां तक बात रही है मेरे काल से हमारी जो बात हो गई है वो पब्लिश की हो गई इसको एक दफार दोबारा वन बाई बाई बन कर लेते हैं वन बाई बन दुन करने का मसला और सॉड़ी फाइदा यह कोई आदा खायद रसमर लग जाती है उसके बाद यह प्याइंस्टॉल को देख लेते हैं यह हो गया ओके नाओ यह कहला कि यह नहीं है डान है हमने यह क पूछ लेते हैं कि क्या मसला और इसको पॉपी करते हैं और इस बाद को सच कर लेते हैं कि यह क्या गया रहा है हुपी करते हैं ठीक है पी एच पी आर्ट इसन इंस्टोर मांग नौट फांट प्रेसिकली उस चीज की बात में कहते है जो यह अधर हमें आ रहा है कोई नस्क्राइब नहीं हम इसका इसका चलें फायदा यह कि इस आइड़ को हम इस तरी इच्छे से कर लेंगे और फॉफली इसका इस्ट्रीशन भी अभी हमें मिल जाएगा यह यह पेले इस तरह ही होता था यह नोंने अभी चेंज किया सको यह फिलाल पैकेज आप इस तरह यहां पर देख लेते हैं कि मारे पास क्या क्या है पब्लिक वेंडर यह टैलिस्कोप है इसको मैं भी दिखाता हूं इदर यह है ओके यही चाहिए था मारे पास यहां पर एक ही स्ट्रॉल वाली है यह हमारा हो गया और बाखी बेसिकली जो चीज है वह मैं आपको यह हम बाफिस डाकमेंटेशन में आ जाते हैं और यहां से हम कर दे हमारे पैकेजिस इंस्टॉल हो गए हैं नेक्स हम इनको configure करते हैं जो कि हम next video में करेंगे ये वीडियो काफी लंबी होगी है नेक्स वीडियो में हम पहले telescope को configure करेंगे उसके बाद इस package को configure करेंगे और इनकी basic usage उसको देखेंगे telescope को API कॉल करके देखेंगे कि उसका क्या फाइदा है और कम को एक तफ़ा ये सेंटम जो है इसको यूज करेंगे कि API पर जो authentication है basic API पर basic authentication से भी लगा के देख रहेंगे ताकि हमें at least उसका idea हो जाए और उसके बाद के लिए हम वाफिस अपने front end से start करेंगे close करने से पहले हम सिरफ और सिरफ जो हमारा हमने ये changes की हैं उनको हम commit कर लेंगे ताकि वो हमारे save हो जाए हमने दो packages इंस्टॉल किया हम दोनों packages को हम यहां पर mention कर देंगे telescope हमने package इंस्टॉल किया और यह package हमने send from package इंस्टॉल्ड ओके यह थी आज की वीडियो ओफुली आपको आज की वीडियो बहुत ही पसंद आई होगी वीडियो के देलिट कोई भी question हो तो प्लीज उसे comment section में mention करें मैं उसका जवाब दूँगा वीडियो को like share and comment करें चैनल को subscribe करें वीडियो को अपने friends के साथ family members के साथ और contact list में social media पे share करना बिल्कुल ना भूलें ताकि जो भी वन्दा आपकी contact list में react यह लारवाल सीखना चाता है वो sport से फाइदा उठा सके मैं आप से मिलूँगा next video में तब तक के लिए don't forget to like this video and also subscribe to my channel अलेकुम मैं हो ऐसन महमूद एंड वेलकुम तो जाइन्स न्यूज एप डिवेलप्मेंट कोर्स की यह चोथी वीडियो है अभी तक हम में फ्रंट-end के प्रजेक्क को सैटप कर दे हैं उसमें टेलिसकोप और सेंटम पकेज को एड़ कर चुके हैं और अप उस को कंफिगर करेंगे और उनका बेसिक यूजेज रेखने के बाद हम फिर अपने वाफिस फ्रंट-end की तरफ शिफ्ट करेंगे और फ्रंट-end जो है उसको डिवेलप करेंगे वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक दफार फिर मैं आप से रिक्वेट्स कर देता हूं कि अ चलते हैं वीडियो कि तरफ यहां पर मैं कोट को ओपन कर लूँगा और लास्ट हमने यहां पर इसको क्लोस कर लूँगा हमने यह टैलिसकोप का पैकेज एड़ किया था और यहां पर हम चेक कर लेते हैं हमारा जो सर्वर है वो रनिंग पॉर्म में इसको एक दफार्ट कर रहते हैं और इसको ऊपर लूँगा है यहां बहारा जाते हैं और इस विडियो में हम मींरिसकोप गच को इसको ईकेजा करेंगा है सो उस तुप करेंगगे और जो चीजाे रहे चुकी हैं उसको एड़ करके इसको एक यहां से हम start करेंगे और यह काम हो चुका है यह मादा हो चुका है काम इस चीज के हमें जरूरत नहीं है यह चीज हम ऐसी रहने देंगे यहां पर यह चीज जरा जरूरी है हम composer.json को open करेंगे composer.json और इसमें हमने extra के section में लारावल डांट डिसकावर में इसको अड़ करेंगे यह हो गया एक काम next configuration में आगे enabled यह टेलिसकोप enabled इसको सर्च कर लेते हैं यह basically ENV में लिखा हुआ है जो यह किस यह टेलिसकोप की configuration में आ रहा है टेलिसकोप की यहां पर configuration पब्लिश नहीं हुई तो हम उसको पहले पब्लिश कर लेते हैं पब्लिश करने का तरीका का यह है कि हम यह है इसको command को यहां पर run करेंगे इसको close करो इसको run किया यह आ गया टेलिसकोप की यह फाइल आ गई और यह enabled इसको basically हम ENV में आट कर देंगे और मैं basically जो developer keys होती है on pen के add कर देता हूं ओके इसको true कर देंगे अभी के लिए और इस चीज को हम example ENV में भी आट कर देंगे ताकि अगर हम project को कहीं पर copy करें और हम इसको ऐसे कर सकते हैं कि हम इसको उपर ले जाते हैं क्योंकि हमारे उपर जो चीजें use हो रही है उनको सिरुफ उपर रखते हैं बाकी चीजों को नीचे ले जाते हैं शिफ्ट कर देते हैं इससे चले हमारा time यह उपर वाली चीजें use हो रही है नीचे use नहीं हो रहा इसमें हम इसको यह राट कर देते हैं और नौट शेंग नीचे जो कीज हैं उनको हमने अभी तब चेंज नहीं किया वो उनके वो हमें बस ठीक है वो डिफॉल्ट कन्फिगरेशन के तोर पर हमने रखी हुई है लेकिन एस सच उनको एक्टिवली यूज नहीं कर दे हैं यह हो गया इसको बेसिकली इसको एस सच को कि कर लें और इसको यहां पर भी डिफाइन कर दें यह हो गया और इस चीज़ को यहां से कट कर दें और इसको यहां पर डिफाइन कर दें इसमें से इसको भी यहां से कट करके डिफाइन कर दें अच्छा यह हो गया ओके नेक्स्ट ये काम हम यहां पर अट कर देते हैं स्क्लिप्स में करना है फिर से कंपोजर जैसल में आ जाते हैं स्क्लिप्स में आगे और हमें किसमें चाहिए पोस्ट अप्डेट में अपडेट में ये चीज हमें अट करनी है ये ले और ये मेरे ख्याल से इसके बाद ये फिल्टरिंग वगारा इसकी अमेज़रती अभी ये बिसिकली आप इसको बाद में स्टडी करके प्राई कर लें अगर की मसला हो तो मुझसे पूछ लिए और मेरे खियाल से सिर्फ इतना ही था जी चलें टेलिस्कोप को स्टार्ट करते हैं प्रजेक्ट को स्टार्ट करें और यहां पर आजएं प्रजेक्ट के जो यूरल है उसको उपन कर लें seven this यह आपका project का URL है और end पे telescope लिखें यह आपका basically telescope चल रहा है और रहनी में और यह basically search कर रहा है कि अभी कोई API request यहाँ project में कोई request हो तो अगर मैं यहाँ पे project को open करूँगा तो basically यहाँ पे उसकी API में आके slash test API 1 यह आया और यह चीज़ यहाँ पे हमें receive होनी चाहिए थी ओके इसको यहाँ पे आके इसको यहाँ पे आके इसको यहाँ पे आके इसको आने configuration change कर दी होगी telephone, domain, path database, connection this and that, use oh sorry यहाँ पे API and these middle will be assigned okay मैंने इसे try किया है थोड़ा सा basically इसे बीवक करना पदेगा कि यह क्यों काम नहीं कर रहा सबसे पहले तो यहाँ पे एक चीज़ जो है थी जो मैंने अभी add किया है वो यह है कि यहाँ पे इन्नों ने लिखा हो है कि after running this install you should remove this service provider registration from provider instead manually register service provider in register okay यह बात रहाँ कि इसका service provider इसको पक्रें और composer यह basically extra this and that bootstrap providers कि इस service provider को service provider को manually register करें इस चीज़ को confirm करने के बाद कि यह local environment है वो main issue उस चीज़ का नहीं है यहाँ पे अभी यह refresh करने के बाद मा यहाँ पे अगर कोई request ना ना हो तो basically यहाँ पे वो आ जाता है no request found with एक icon तो यहाँ पे यह error आ रहा है refresh करते हैं तो request यह चीज़ फेल हो रही है जो के कहला है कि okay database में यह चीज़ नहीं है database को चेक करते है database यह whatever यहाँ पे आके newspaper में आके यहाँ पे वो चीज़ नहीं है मतलब वो जब हम install कर देते हैं तो हमसे यह वाली command मिस हो गई इसको खतम करते हैं यह करते हैं यह होगे migration और start करते हैं अब इसको चेक करते हैं तो यह यहाँ पे basically अभी भी वो चीज़ नहीं आई अभी भी जो main चीज़ है वो नहीं आई मतलब इस से पहले यह install install की command में नन की है oh sorry इसने publish किया है और उसके बाद migrate करना पड़ेगा यह हुआ done एक दफ़ा फिर इसको पहले यहां पर confirm करें यह आगे migration यह main चीज़ है यहां पर आके आप refresh करते हैं और यह यह इसकी में बात कर रहा था जब कोई entry नहीं हो यात है अब जब मैं यहां पर entry करूंगा तो वह entry बेसिकली यह automatically registered करेगा और मुझे शो करवा देगा क्योंके तुमारी आप में यह request आई है उसका status यह रहा है उसको अगर और detail में देखना सारी चीज़ ना यह शो करवा रहता है तो यह Laravel Telescope को काफी कहलें कि helpful चीज़ है जो request हैं successful होंगी इनको भी record हर एक चीज़ को यह report करता रहता है और बताता रहता है यह new entries आई हैं उसके क्लिक करें यह लें और उसको बहुत यह काफी कमार का दूल है यह था Laravel Telescope के recording और इसकी basically यह हमने configuration अगरा add कर दी that's it mainly यही था next अब हम इसको close कर देते हैं और next अब हम इसको देख रहे होंगे Laravel Centrum को और इसको हम set up करेंगे Laravel Telescope की तरह यह Laravel Centrum भी बहुत ही important और useful package है यह basically sas app जो के react.js sorry react.js, view.js angular to angular.js और इस तरह जो front end framework से single page app हमती है SPA, single page app उन में authentication के लिए बढ़ा ही उसका आम को बहुत इसने simple कर दिया आपने basically इस package को install करना है जो हम already कर चुके हैं continue करने से पहले हम इसको हमेशा की तरह पहले git को बगरा कर लेंगे ताके हमें याद रहे यह काम हमारा कब हुआ था ओके continue करते हैं यहां पे हमारे पास यह package हमारा install हो चुक है हमने पहले install इसको कर लिया यह package है अब हम इसकी basically जो steps है installation उसके go through करेंगे आते जाते हैं यह वाला जो काम है यह हमारा हो चुक है इसको अगर अभी भी run करूंगा यह command नहीं मिल दी इसको और इसको भी मैं डीबग नहीं कर रहा क्योंके main जो चीज है वो हमारे पास है that's it okay उसके लिए अब इस चीज के हमें ज़रूरत नहीं है यह क्या खेर रहा है use personal access token model okay issuing API tokens yes main चीज यह है basically हमें यह has API tokens यह चीज चाहिए यहां पे यह चीज सिर्फ फुर्फ इसलिए चाहिए ताके हम tokens issue कर सकें एक user के against model भी आना है user में आना है और यह पहली वैसे यहां पे implement है very good next that's it अब अगर हमें basically token चाहिए एक user के against हमें सिर्फ और सिर्फ एक user create करना है और user create करके उस user के against हमने create token की request करेंगे अगर नाम कोई देना है token का देदे otherwise वह बस एक token आपको generate करके देएगा तो इसको पहले try करते हैं try करने के लिए कोई भी चीज़ try करनी हो उसका मैं जो recommend करता हूं simplest way के साथ उसको try करके पहले देख्या करें और जब उसकी सारी समझ लग जाए उसके बाद फिर आगे continue करें तो simplest way क्या हो सकता है आप एक simply route लिखें यहां पर let's say test center और यहां पर function अभी के लिए function से ही चलते हैं क्योंकि हम सिर्फ test कर रहे हैं कोई actual काम निखा रहे हैं हमें एक user चाहिए let's say के यहां पर हम user कहते हैं के user create करना है user का model किया और create कर लिया एक user को जिसमें हमें सिर्फ और सिर्फ mainly उसकी email चाहिए और email अभी के लिए मैं अपनी use कर रहा हूं तार कि हम सिर्फ इस काम को कर चुके और इसकी मैं migration में रेखनोंगा कि क्या क्या चीज़ें रिक्वायर ताकि हमें कोई URL ना है नेम रिक्वायर है और इसको मैं null label कर दोंगा ताकि हम continue कर सकें इसके email ठीक है time stamp null label password okay done that's it इसे name को भी रहने ते लेकिन कोई PHP artisan migrate fresh seed इसको कर देंगे यहां पर वाफिस आ जाएंगे email दे दी और password दे देंगे that's it password मैं hash एक बना लूँगा hash create यहां पर मैं hash बना लूँगा hash की class है उसको make का method है उसमें और जो आपने value देनी हो देते हैं let's say यहां पर मैं simple zions का नाम दे देता हूं यहां एक simple password दे देते हैं यह test password simple सा कोई password रखने that's it okay यह हो गया और mainly सरफ यह ही चाहिए यह हमें user return भी करतेगा और create करने से पहले आप basically user को get करके देख ले user where email equal to this first first यह और अगर यह नहीं है तो यह काम कर लो create कर लो और उसके बाद let's say के फिर इसको get कर लो get ना भी करें वैसे यहां पर आ जुका होगा आप अब मुझे टोकन यहां पर चाहिए तो एक टोकन create कर ले user create token and that's it और इस टोकन को मैं user के साथ return कर वादूंगा response में जेसन let's say user user और token जो के token की की में जाएगा और इसको मैं यह कर दो और इस चीज़ को मैं उठा के API में फैंक रहा हूं ताके हम डिरेक्ट उसको उदर से कूल कर सके हैं that's it यह यहां से remove कर दो हूं और इसको मैं आप कॉल कर दो हूं यहां पे testing system और backend url api slash this get call और यह हमें आ गया create api zero past one expected यहां पे इन्होंने का होगा इसका कोई token का नाम लेट से कोई भी नाम दे रहे हैं कोई फरक नहीं कर था यहां पे auth token इसको call करें यह यह user create हुआ है और यह उसका token हमें उसने create करके send कर दिया जिसमें main चीज यह यह plain text अब इस चीज को मैं इस पूरे response को save कर लिका हूं आप यहां पे save कर सकतें save as an example यह save हो गया और यह मैंने यहां से copy कर लिया save कर लिया that's it इसको यहां पे अभी paste कर लिता हूं बाद में इसको continue यहां पे अब मैं एक request बना रहा हूं वैसे तो यह बनी हुए यह इसको use कर लिते हैं और simple यह इसको use करते हैं slash user इसको आप जब token pass करेंगे एक proper token यहां पे मैं एक करता हूं request create करता हूं get user send once again back end url this that और user इसको अगर मैं ऐसे ही call करूंगा तो यह एदल दे देगा मुझे जो के है login पे redirect करवा रहा है और मुझे यहां पे login पे redirect नहीं करवाना मुझे basically उसको error return करना है यह आपको basically यहां पे 500 का error आगया और login पे वो detract करवाने कोशिश कर रहा है कि authenticated नहीं था authenticated कैसे होगा आप यहां पे आके barrel token pass करें और let's say कि जो हमने यह token copy किया था वो हम यहां पे paste करते हैं send और आप देख सकते हैं कि user का data आगया तो यह हमारी API authentication सारी चाहरी और इसको logout करवाना होगा तो आप यहां पे एक logout की request भी दे सकते हैं जिसमें कि सिर्फ और सिर्फ यह जो है और आप इसका एक group भी बना सकते हैं और यहां पर लाउट क्रिये टोकन वह सारा हमारा काम हो गया अब हमने बेसिकली यह वह बेसिकली पर्मिशन्स चेक करने का तरीका कि आप उसको पर्मिशन्स कर दें और बाद में पर्मिशन्स चेक कर दें यह काम हमें अभी जरूरत नहीं है इसकी आप इसको कर सकते हैं टोकन डिलीट यह में लिए हैं और आप बेसिकली इग्जैक्ट भी कर सकते हैं token ID के थुरू मैं अभी के लिए लोग आट की जब API कॉल हो और यह तो मैं सारे टोकन डिलीट कर अरूँ that's it user this and that and response this data ya success true okay और आप चाहें तो इसको try catch में भी डाप कर सकते हैं जिस तरह आप चाहें जितना code को बेटर चाहें कर सकते हैं और यहां पे basically successful करते हैं यह ले अब लोगाउट की API once again अगर मैं लोगाउट की API को call करूंगा इसको पहले duplicate करते हैं duplicate इसको rename कर देते हैं लोगाउट user center this और अगर मैं ऐसे करने की कोशिश करूँगा फिलहाल इसको पहले लोगाउट चेंज करता हूँ अभी अभी call करूँगा तो और इसको मैं यहां से not पर कर जाता हूँ send करता हूँ तो सबसे पहले यह मुझे error देगा कि यह method exist नहीं करता और अगर मैं basically इसे यहां से जेसन नहीं आ जाता हूँ यहां पर basically इसको headers में आके आप इसको कह सकते हैं कि accept और content चाइब यहां पर application जेसन application जेसन send करें और इस दफ़ा मेसिजिस जरा बेतर हो जाएंगे तो यह काम इसमें भी कर देते हैं जो आगे हमें message आया था login वाला कि अगर यह नहीं send करता था तो यहां पर यह वाला message आ रहा था जो कि नहीं HTML format में आप यहां पर handle में आके accept और content type application जेसन करेंगे तो यह आपको message जराना बहतर format में आएगा जो कि front end पे यूज़ हो सकेगा unauthenticated और 401 ओके वाफिज आ जाते हैं यहां पर यह वाला हमारा काम सबसे बहले कह रहा है कि यह method नहीं supported करता तो method supported में आ जाते हैं अगर इसे send करूँगा तो यह करेगा आपने अपने लोग आउट किसे करना है कोई user ही नहीं आपने दिया और जब मैं यहां पर आकर इसको बैरल टोकन प्रवाइट करूँगा तो तब यह करेगा success अब दुबारा करने कोशिश करूँगा तो अब फिर वही अपने अपने फ्रेंटेंड के साथ फ्रेंटेंड को बनाएंगे और उसके बाद पिर हम continue करेंगे आप इसको all study कर सकते हैं कोई मैतर या कोई चीज आपको ना समझ लगे तो वह आप मुस्से पुछ सकते हैं यह थी आज़ की वीडियो होफली आपको आज़ की वीडियो बहुत पसंद आई ओगी वीडियो को लाइक शेयर एंड को मैंट करें चैनल को सब्सक्राइब करना बिश्टेदारों के साथ दोस्ताबार के साथ सोचल मीडिया पर कॉंटेक्ट लिस्ते और जहां पर आप शे करें, मैं उसका जवाब दूँगा और इंशाला हम इस कोर्स को जल्द ही कम्प्लीट करेंगे, वीडियो को लेक्षिन और कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें मैं आप से मिलूगा नेक्स वीडियो में तब तक के लिए अलाफिए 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 मैं हो ऐसर महमूद और वेल्कम टू जायोंस न्यूस्पेपर आप ड्वेलप्मेंट की यह हमारी पांचवी वीडियो है अभी तक हम अपना फ्रेंट शेटप कर चुके हैं रियक्ट शेयास में बेकंड शेटप कर चुके हैं जो अथन्टिकेशन के लाइक है हमें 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 पांचज रूरी था अटा की मैंजमेंट के लिए चानलाइज करेंगे यह चीज़ हम आज की मिट करेंगे चलते हैं वीडियो के तदढ़ मैं यहां पर फ्रेंटेंड और बेकेंड के कोट को अपन गल लूँगा और इसको यहां पर स्टार्ट भी गल लेंगे साथ ही मैं यहां पर ब्रॉजर को भी अपन कर लेंगे और यहां पर पर प्रजेक्ट को स्टार्ट कर लेंगे यह हमारी फॉम पेज की वाई थी हम इसे थोड़ा सा चेंज कर देंगे और लेट से अब हम यह वाला कंपोनेंट अब हमने नहीं चाहिए ओके और यहां से हम मेंली एक ग्लोबल स्टेट ना लेंगे धी ही वाई जिसका पिर्फिस ही होगा जो हमें बताएगी क्या हम अथंटिकेट हैं नहीं ग्लोबल स्टेट मैं यहां पर NIकॉल के साथ मैनेज कर रहा हूंगा और इस आधे एंगी होगी वह मैं 10 stack Qั Oke के साथ प्रा रहा हूंँगा तो मैं यह दो चीजέ इंस्टोन करदोंगा साथ को इस पैकेजम को भी इस्टोन कर लोंगा 10 track कि एक्ट понक फोरी आ पार अमे जो ये ए पूर च्रेट के इंस्टोन को में दरशन Was और बाकें को वेकलिस टॉपर्ट इसके साथ ही मुझे कपैसिटर पर्सिस्टन यह भी चाहिए होगा बेसिकली जो अल्टिनेटिव वे है वह यह कि मैं लोकल स्टोरिज से जो विंडो डॉकल स्टोरिज होता है उसको यूज करूं लेकिन इसको मैं इस वजह से प्रैफर करा रहा हूं क्योंकि इसको यूज करन है ओके यह माला कंप्लीट हो गया यहां पर इससे मैं यहां पर स्टार्ट पर गूंगा और वाफिज आजाओंगा कोड़ में यात्र मैं state user state slash index dot ts code cost user port और ये अभी भी वो जो इंपोर्ट ओटॉम पॉर्ट का था उसमें जरा एड़र दे रहा पैकेजिज अभी इंस्टॉल किया है तो इस वजह से शेयर तो सिंप्ली वस इसको एक दफार दी लोड कर लोड़ अभी से दबारा स्टार्ट करते हैं और अब ये सभी तरह ने रख पर आए है यहां फ़र जो और अटर नपोर्ट का इश्व था वो खत्म होगी यहां पर लीकल को यूज़ करने का तरीका करिए कि आप आइटम बनाते हैं उसमें आप बता देते हैं कि इसमें किस टाइप का डैटा स्टॉर होगा और उसके एक्सपोर्ट इंटरफेस आई यूजर और उसमें आईडी जो के स्ट्रिंग होगी नीम जो के स्ट्रिंग होगा ई-मेल जो के स्ट्रिंग होगी पासवर्ट सॉरी पासवड्ट नहीं आएगा ठेंटर उसके बाद अबहाद प्रेटेट तका आठ अंद स्ट्रिंग ही रख रहा हूँ अब डेटिड एड स्ट्रेंग और डाइट सेट वाकी चीज़ें फिर मैट कर लेंगे यहां पर इससे कर लिया और नल और यहां पर मैं एक कर ढूंगा एक्सपोर्ट कॉंस्ट यूजर इस और थांट्रिकेटिट अगर आपको यह कॉंसेप्ट बिसिकली डीकॉइल में आपने पहले काम किया हुआ है तो ओके अदरवाइस यह बिसिकली दीकॉइल में यह सारे कॉंसेप्ट है डीकॉइल में बिसिकली आप आइटम बनाते हैं उसके डेटा स्टूर करते हैं सेलेक्टर के तुर आप एक आइटम में से स्पेसिफिक डेटा उसको ले सकते हैं और उसके एक और साथ क्राम कर सकते हैं यूजर डेटा गैट और सॉरी बेसिकली इसकी भी की ही ये जी की सबसे पहले दोनों आइटम और सेलेक्टर दोनों की की होती है और उसके बाद गैट का फंक्शन होता है जिसमें के आप डिफाइन करते हैं कि अगर इस जो सेलेक्टर है इसको यूजर की आजाए वैल्यू गैट करने के लिए तो क्या होगा और अगर सेट करने के लिए तो इसका सेट का मैंटर होता है जिसके थरूँ आप उसका लॉजिक लिखते हैं इसमें आप बाकी जो डिफाल आइटम्स होती हैं दूसी स्टेट्स होती हैं उनको यूजर कर सकते हैं और उसके अकॉर्डिंगली अपना काम कर सकते हैं जब भी अपना कोड लिखनें और प्लीज ट्राइक एच में कोशिश किया करें मौस्ट टाइम टैप किया करें ताके जो एरल केस हो उसको कवर कर सकें यह यहां पर कंप्लीट हो गया और अब हम नेक्स्ट मॉवण करेंगे हमें यहां पर एच्चो सीज चाहिए ही तो इस वक्त अब करें आप हैं यह करेंगा कियूजर इस वक्त अथन्टिकेटिड हैं के नहीं house और उसके एक और एक नहीं करा लेगा यहां तो लोगइन करेंगा यहां फिर दीडिएए आपकर देंगा और यहां पर एक चीज़ मुझे से हो भी इसको इंडेक्स पर रखेंगे साथ ही basically हम यहां पर utils का folder बना लेंगी जिसमें मुझे constants चाहिए है जिसमें के index.ts आजएगी और उसमें basically मुझे सबसे पहले export, constant, local, storage, keys यह चीज़ चाहिए है यहां पर basically मुझे user data और उसके अगेंस्ट मैं एक रैंडम से की assign कर दूँगा और user auth token उसके अगेंस्ट मैं रैंडम से की assign कर दूँगा इससे मैं अब यहां पर use करूँगा और यहां पर basically मैं इस चीज़ को verify करूँगा कि user authenticated है के नहीं है अगर user authenticated है तो okay वह continue कर सकता है otherwise उसको basically मैं login की screen पर redirect कर दूँगा अगर authenticated है तो फिर उसको homepage यह जिस route पर वो जा रहा है उस पर यहां तो जाएगा और अगर basically हमारी app में सिर्फ वो land कर रहा है तो उसको हम redirect करवा देंगे जो उसका article search का page होगा वहां पर आर्टिकल्स का page slash articles okay pages पहले हम define पर लेते हैं अपने थाक्या में उस तरफ से clear हो जाए एक कौन कौन से मारे पास pages है login slash index dot yesx और उसके बाद कि आव अट आ, दुब कर दो एंद जैं आ, जो इंद, ऑजल हैं ये अजी हुआति। हुष् कर दोसी बंद कर दोसी हुआति बंद झाल झाल यह मारा बेसिक स्ट्रक्चर हो गया और यहां पर साथ ही मुझे एक XCS इंस्टेंस भी चाहिए झाल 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 यहां पर हमारे पास बेस यूरल आगया और इसके लिए बेसिकली मुझे बेक एंड यूरल चाहिए जो के मैं यहां पर इन्वी इसके त्रू गेट कर लूँगा इन्वी में मैं यहां पर लिखता हूँगा बेसिकली जो जनर्रल इंफर्मेशन होगा झाल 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 इसका यूरल यहां से देख रहेंगे इसके बाद जो है वो पाथ अटैच्मेंट होगी और वो चलेगा उसके साथ हमें एक प्रोट का भी चाहिए ताकि जब हम डिपलोई करें तो हमें चेंज रिनी की जो उसके और साथ में मुझे इंक्रिप्शन और डीक्रिप्शन के लिए आँ चाहिए इसके लिए मुझे इंक्रिप्शन और इंक्रिप्शन का सीक्रिट चाहिए यहां पर थोड़ा से यह सीक्रिट क्यों वैलियू मैंने लिख लिया और अभी के लिए मैं यहीं चाहिए साथ में यह फाइल बना लेंगे एंवी एक्सैंपल और उसमें इस चीज़ को डिफाइन कर देंगे विदाउट वैलियू का यहां पर हमने यह दो फाइलें में आती हैं और नेक्स मोण और ने pnv को हमने escape करवाना है इसमें से एक और फोल्डर यहां पर एकसर बन जाता है एक extension की विज़ा से .history का वो मैंने vs code में की यह extension जो के record रखता रहता है तो मैंने इसको भी अभी escape कर देता हूँ अब मुझे यहां पर वो यूरल चाहिए उसके लिए मैं यहां पर यूटिल के अंदर ही pnv keys index.ts tsx हम सिर्फ उस फाइल में यूज़ करेंगे जहां पर कोई basically react का component यूज़ना होगा और यहां पर अब जो लॉजिक है वो हम उसको फानिर्स करनेंगे सe लूब uh pra लूब झाल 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 okay झाल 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 यह झाल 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 यह झाल झाल यह झाल झाल यह झाल यह झाल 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 यह झाल यह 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 है यह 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 है यह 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 okay string string यह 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 है यह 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 है यह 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 है यह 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 है यह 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 है यह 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 message something यह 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 कि अख़ बुट कर दोड़ कि अधिए, बुट कर दो दो यहां पर एदर शो करेंगे करो, जरो करेंगे पिल यह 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 इह है और जैसे कि मैंने भी का कि अभी प्रसेसिंग का में शो होगा क्योंकि हमने वो प्रसेसिंग लगाई है next अब यहां पर use layout effect और यहां पर metroid.addListener यह status okay sorry यह तो क्योंकि यह चेंज होगा तभी होगा और इसको basically हम wifi के साथ अभी connected है और connected है और अगर मैं इसको disconnect करता हूँ तो अब देख सकते हैं कि यह दूसरा message है जो के listener का लगा हुआ था कि कोई connection नहीं और connected false हो गया जैसे ही मैं इसको फिर enable करता हूँ और connect होगा तो उसी वक्त हमारा फिर स्टेटस आजएगा क्योंकि वाइथा के साथ connected हो गया और यह तो यह हमारा तरीखा का नहीं सबसे पहले हमने स्टेटस लेना है और उसको set करवा देना है जो के हो जाएगा set network status processing और यहां तो मैं alt state देलूँगा just in case अगर हम future में कुछ प्रोड़ करें तो यहां तो मसला ना हो processing false connect sorry is connected equal to status.connected यह चीज हो गई और इसको मैं try catch में रप्र दूँगा और catch में मैं इसको भी false कर दूँगा और इसको मैं false कर दूँगा यहां पिर उससे बेतर है कि error affected करें ओके हम यहां पर आएंगे इडिब्सक्राइड कर दूँगा और नहीं करेंक्शन पनी यहां पर error प्रोड़ को गया इसको रहने देंगे इसको सेट करने की पुर्ज़ जोगत नहीं है इसी तरह इसको भी ट्वाई कैश में रैप कर लेंगे यह इसका और यहां पर एडर अकर फॉल्स हो जाएगा यहां पर ये सेम ही काम करेगा और अगर एल आजा था तो फिर ये इस सेम काम करेगा गया हो गया और इसके बाद आप प्रिसेसिंग और इसके बाद पनेक्टिड उसके बाद सबसे पहले देखो कि कि एरल अकर्ड हुआ है तो यहां में बेसिकली एरल बांडरी शो करवाद हो था यह हमारे सारे जो केसिस के वो कवर हो यह नहीं जो बहुत है सब्सक्राइब हमारा Het इसला अजिसे मकश्ly ऊच्श्यु मे करें तब यहां पे कुछ होगा अदरवाइस कुछ भी शो на चेंडों करेंगे जहां को अगर हम को भी रूट जाउड बेजिट करें तो वह और रठामेंटिकली हमारी authentication state को check करें और उसकी base पर या तो हमें login पर redirect करवा दें या फिर हमें home पर redirect करवा दें और वहां से फिर हम आगे move on करेंगे authentication flow को update करने के लिए ताकि हमारा जब यह route route विजिट हो तो वो automatically हम सबसे पहले इसको कोपी करेंगे यहां से और नेट्वर्क चेक करने के बाद इसको मैं paste करूंगा ताकि नेट्वर्क का अगर कोई issue हो जाए यह हो गया और यह विसकली यहां पर आप देख सकते हैं कि यह पहले ही यह इस वजह से यहां पर आगए क्योंकि अभी हमारा बैकर नहीं चाहरा तो वह एरर हमारा पर आप रिजॉल्व हो चुका है और यहां पर मैं सिर्फ और सिर्फ एक काम करना चाहूंगा यह वह चीज से वाजिद रिजॉल्व होगी तो अब मैं बैक एंड को यहां पर चला लूँगा ताकि यह मसला कतम हो और अब जब यह कुरेक्ट करेगा तो एक लिस वो जो नेटवर्क वाला काम था जो इसने डेटा गैट कर करना था एटीसी वो सकसेस हो गया अब इसको डीडिरेक्ट करवा तो इसके लिए मैं कोर में वाफिज आ जाओंगा और इस फ्लॉव में आ जाओंगा और यह क्योंकि सिर्फ चिल्वर्ण को यहां पर कर रहा है तब इस कंपोनेंट के लॉजिक को अपडेट करना पड़ेगा और अपडेट करने से पहले मैं एक दफ इसका बैक अप ले लूगा क्योंकि चीज़ें अकसर गल्प हो जाती है तो चले उसका हमारे पास बैक अप होगा तो बाद में अवियसली हम इसको डिलीट कर देंगे और एक और चीज मैंने करनी है कि अथंटिकेशन लौजिक क्योंकि वहाँ पर चला गया है सबसे पहले तो यहां पर इस COBर उपना लॉजिक चेक करना है रूप डेटा सेट करना है Post request, update status करना है User का data fetch करना है जिसमें ये Auth token set कर रहे है Basically, update की request कर रहे है यहां पर ये data fetch कर रहे है उसको set कर रहे है, state में यहां तक to count हो उसके बाद अवने loading show पिर आनी है Frontend में क्या चीज़ है? अभी कुछ भी नहीं यहां पर अगर एडर आए ओ सुरी एडर ना आए तो ठीक है एडर आए तैल बॉंट्री और अगर एडर नहीं आया तो अब बिसिकली अब क्योंकि यह वाला काम नहीं होगा अब यह हमें नहीं आएगा क्योंकि मैंने इसको रूट लेवल पे ले गया हूँ तो अब यह इस चीज़ को यहां से भी खतम करेंगे अब यह सिर्फ चाइल को शो करेगा और यह कुछ नहीं कर सकता इसका काम सिर्फ चाइल को शो करेगा और यह ज़रा थोड़ा सा इंपिनिक लोड चला गया तो मैं उसको बंदी कर देता हूं कि अभी कुछ एरर हुगा है एरर उसमें बेसिकली यह हो रहा है इसने चाइल को करने की कोशिश किया चाइल इसका क्या है आउटलेट है और आउटलेट में मेरे ख्याल से यह जो सारे हैं उन से मसला हो रहा है तो सबसे पहले तो मैं इनको रिमॉफ कर दूँँगा यहां से यह होगे इसी तरह इनको भी रिमॉफ क आगर मैं रूट राउट पर जाता हू Nut- पे जाता ओ यह है जिसमें कि तूमैंद्टs क्योंकि बेसिकली आउड चल गया था तो इस से भी फाइदा यह हम निस형ड को भी कवर शक्राक को देखते हैं यह वम है इस आप feelings करते रहे हैं I कि यह एर्ट ओके वह एर्ट चलागी चलें अगर फिल तभी आएगा तो उसको दोड़ कर लेंगे अभी के लिए मैं यहीं पर रह रहा हूं और अब मेरा काम यह है कि जब रूट राउट पे और अथर्टिकेशन स्टेटस वेरिफाइट हो गया है यहां से इसको ख़तम कर देंगे इसकी ज़रूरत नहीं तो उसको सही जगापर नेविगेट करवाना है और इसकी ज़रूरत नहीं रही उसको भी देखते हैं करले मैं यह पर नहीं को लियाओंगा योज नहीं चाहिए और जब हमारा यह काम हो जाए अगर यूजर डेटा है तो ठीक है Otherwise इसके जो अउज्ट स्टेटास को नल सेट कर लो सिंपल यह हो गया और ऑफ डेटा है तो हमने नैविगेट करना है नैविगेट करना है ओके यहां भी अब एक मसला होगा हमें पहले यह चेक करना है कि हम रूट राउट पर हैं के नहीं सबसे पहले रूट मैच करना है उसके बाद नैविगेट की कोशिश करनी है अगर हम वैसे नैविगेट करते रहें तो जब किसी और रूट पर भी होगा जो सही होगा तो वह भी होम पर डिट्रैक कर देगा तो उसके लिए सबसे पहले यहां पर रूट मैच करेंगे तो इसमें देख रहते हैं डियक्ट मैच पाथ मैं इसको ट्राइग करता हूं देखने हैं पर रैस वन कहा रहते हैं इसको और मैच राउट्स और इसको राउट्स थे नहीं है और राउट्स में आप्लाउट्स ऐसे नहीं होगा शायद आप शायदे ना परेगा इसको नहीं क्योंके भी एवांस अगें मैंने इसे बीए को पहले ट्राई नहीं किया और तो इस होजा से मुझे देखना परेगा इसको ओपन करके देखने हैं ओके यह उसको क्या चाहिए यह बैसिकली टाइप है यह चीज़ इसको चाहिए जो के स्टेंट करदा है के सेंस्टिव अच्छा हम यहां पर आईडी दे सकते हैं आईडी क्या हो सकते हैं अच्छा इसको अभी मसला इससे नहीं है इसको मतला यह है कि काया इसको को救ाशन स्टिवाल स्टिवालड यह इसको बनागी। कि इसको पास कर जाते हैं, that's it. इन्फिनिक लोट तो नहीं चला नहीं, ठीक है, ये कंसोल लोग में देखते रहा करें के कहीं, के इन्फिनिक लोट, लोट तो नहीं चल गया किसी वज़ा से. ये कंसोल लोग में देखते रहा करें कहीं किसी वज़ा से इन्फिनिक लोट तो नहीं चल गया. तो नहीं चल गया, क्योंकि वो अट तो आप मैच हुआ है, मैच नहीं हो और मैं जाता हूं q a туда, नियूस, आर्टिकल्स पर फिर भी मैच नहीं हुआ और अगर मैं चाहता हूं रूट पर तो तब यह मैच होता है, ओके, तो यह ठीक है, और अब यहां पर हम यह काम करेंगे, अगर इफ रूट राउट और इस शीज़ को आप देखना भी पड़ेगा, कि रूट राउट के चेंज होने पर यह काम हो, अगर इस ही काम इसमें हुआ है, नूट राउट है, और लोगिन नहीं है तो फिर लोगिन पर रेडायक करते हैं, और अब आप देखेंगे कि अगर इस पर जाते हैं तो यह अटॉमेटिकली इस पर रेडायक करते देगा, और अगर मैं लोग आउट करता हूं तो बिसिकली एक तो लोग आउट पे हमें उसको रीड्रैक करने की जोगता है क्योंकि अब इस पर फंटी केशन नहीं लगी जी यह मैं अभी अपडेट कर जाएंगे तो वह इसको हमें उसके लेकर जाना चाहिए था लोग इन पर और सॉरी यह इस वज़ा से लोग इन पर नहीं किया क्योंकि यहां पर मैंने यह कहा हुआ कि डैटा हो तभी इसमें जाए है अदरवाइस नहीं तो उसका तरीखा कार यह होगा कि यह काम हम यहां पर अलस में करेंगे ओके तो वह लोजिक थोड़ा सा गलत था इस वज़ा से अब अगर यह किसी और बेसिकली अभी इस पर जाओंगा तो यह चल जाएगा क्योंकि इस पर कोई और गार्ड में लगा होगा लेकिन एकलीस पहले से लॉजिक बहतर हो गया तो इसको अभी के लिए यहां पर कर देंगे क्लोस नेक्स्ट अब हम यह देखेंगे कि जो बेसिकली प्रोटेक्टिड राउट्स हैं जैसे कि यह रिजिस्टर अभी अगर मैं लॉग इन कर भी नूँगा मैं करके पर अगर पर यह पर आता हूं और लोग इन करता हूं सब्मिट और एक पर यह रिडिरेक्ट नहीं हुआ क्योंकि वह इस पर कोई एच्च और लगा हुआ और देख सकते हैं लोग इन हो चुका हूं और इस पर रह सकता हूं हलाकि यहां पर ओटा डेटा मेरा है तो यह अब फंक्शनिटी हम वापिस एड़ करेंगे कि अगर लोग इन हो चुका है तो फिर वो उसको प्रोपर नी डिडिरेक्ट करें इन अन अथंटिकेटिव पेजिस से उस पर अथंटिकेटिव पेजिस पर और अथंटिकेटिव इन एंठर पेजिस से अगर लोग एहले को जोडे के फिर वो उनके फिर व हम प्र यूह करें और आगल वाकिक्ष कोई भी पेजिस्टर जो कि जिसमें आउठ ज़रूरी है हो उन सब कंग टुकर वह अजिस्टर को छोड़ कि कि वह उन अथंटिकेटिव पीच्ट यह काम हो इस काम के लिए बेसिकली काफी ज्यादा तरीके हैं मैं यहां पे सिर्फ और सिर्फ यह काम करूँगा कि मैं इसको ही कॉपी करूँगा और होसी में एक नहीं फाइल बनाऊंगा लाउट गार्ड सिंपल मैं इसको बेसिक तरीन तरीके से करूँगा क्योंकि इसमें मैं ज्यादा फंक्शनल्टी नहीं करना चाहरा हूँ और यहां पे आएंगे यहां से इसको डूलीट कर देंगे और आप देखेंगे कि क्या यहां पे करना है से पहले तो इसको राउट गार्ड करेंगे राउट गार्ड होसी एक चीज़ हो गई उसके बाद यहां पर मुझे सिर्फ और सिर्फ इसकी स्टेट चाहिए तो मैं इसको चेंज कर दूँगा वैलियो में और इसको चेंज कर दूँगा जिसमें मुझे पोस्ट नहीं करना डाटा कैट नहीं करना वो अरड़ी हो रहा है डाटा सेट नहीं करना वो भी और रही हो रहा है यह भी नहीं करना यह भी हो रहा है ओके यहां पर इसकी भी ज़रूलत नहीं है मुझे सिर्फ और सिर्फ इतना काम करना है कि यह जो है इसको चेक करना है अगर तो यहां पर इसकी मजाए यहां पर यह यह यूज करते हैं, is authenticated, यह ज्यादा बितर है, this and this and this, पुड़ा confirm जब लगते हैं, else false, this and that, तो यह ज्यादा असान है, और इसको r, select state, selector, इसको अबेट करते हैं, इसको यहां पर यूज करते हैं, इसको यहां पर यूज करते हैं, उसकी बिज़ए, और इसको यहां से, यहां पर करते हैं, अगर authenticated है, तो यह basically जो children है, उसको शोकर दे, अगर नहीं है, तो, okay, authenticated है, तो क्या काम करना है, और अगर authenticated नहीं है, तो क्या काम करना है, और यहां से इस चीज़ को भी use करेंगे, authenticated, and this, तो child view, else, और बाकी सारे मैं एक तरफा delete कर रहा हूं, ताके मैं दे लिए तोड़ा काम करना आशान हो, else, if not authenticated and child view, तो navigate करेंगे, path need to app routes.login और अगर authenticated है, चलें इस केश को पहले कर देखेंगे, authenticated है, और इसको चलें जड़ा थोड़ा सा बैठर कर लेते हैं कि अगर authenticated है, और authenticated view है, तो यह कर लो, else, यह navigate कर लो, यह हो गया, उसके बाद अगर authenticated नहीं है, तो automatically else case में आ जाएगा, और उसमें अगर authenticated view है, तो not authenticated, तो उसको basically बस एक अनल, authenticated है और authenticated view है, तो यह करो, और अगर authenticated view नहीं है, तो इसको redirect करना है, form there, क्योंकि not authenticated view का मतलब है, register etc, और अगर authenticated नहीं है, और authenticated view है, तो इसको redirect करना है, इस पे, और अगर दूसा के हैसा पर यह, और जो unused चीज़े हैं उनको यहां से गायब करते हैं, यह, इस route the art को सरफ और सरफ आपर, routes के against add करते हैं, पर आपपरा के तो सरफ यह, यह, इस द खबता हैं, तो यह, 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 दो चार्प्सित, अज़िए ऑटर यह, और हैं, और उनको फ़रूसाई झापगरां आपदेंगर यह, इस जबता हैं, आपके हम और इनको मैं कैटेगलाइज भी कर रहा हूँ ताके थोड़ा सा काम करना साम हो अन और थैन टीकेटिड लाउट्स और इसके बाद और थैन टीकेटिड लाउट्स ताके थोड़ा ये काम असाम हो अन ये लिए इतना सा ये काम था और अब अगर यहां पे हम लोगाप करते हैं तो ये लोग इन पर आ जाता है और अगर हम लोग इन करते हैं यह ने हम पर चला जाता है और लोग इन की स्क्रीन फिर शो नहीं पो की अगर कोई जाने कुशिश करेंगा वो यहां पर आ जाएगा और अगर गरहद करके सब्सक्राइब करने की कोशिश करेंगा तो भी वह यहां पर आ जाएगा authentication HOC को improve किया है network HOC को add किया है और overall जो अपना structure था उसको बहतर कर लिए और अब हमारे पास basically यह main app layout आ गई है जिसका फाइदा यह होगा कि हम जो header component है मैं यहां पर कर देता हूँ basically यहां पर हमारा let's say कि अभी मैं heading यूज़ कर लेता हूँ header heading header component here और उसके बाद footer component है हमारे पास header और footer की जगा भी आ गई है जो के पूरी याप में हमराम से यूज़ कर लेंगे और that's mainly it यह हमारा complete हो गया अब next video में हम basically login करने के बाद जब यहां पर home page पर आते हैं तो next video में हम mainly पहले अपने जो header है उस component को set करेंगे जो footer है उस component को set करेंगे और इन दो component को set करने के बाद उसके बाद उससे next video में हम अपने home page की layout बनाएंगे जिसमें के basically हम जो हमने news show करवानी है उसकी grid layout अभी यूज करेंगे और उसमें dummy data अभी के लिए show करवाएंगे और फिर उसके बाद हम वहां से continue करेंगे यह थी आज की video hopefully आपको आज की video बहुत किसंद आई होगी वीडियो के related कोई भी question हो तो प्लीज उसे comment section में mention करें मैं उसका जवाब करूँगा वीडियो को like share and comment करें चैनल को subscribe करना बिल्कुर ना बूले और बेल आइकमा को ज़रूर प्लैस कर लें ताकि आने वाली वीडियो का alert आपको मिलता रहें मैं आप से मिलूगा next video में तब तक के लिए लिए लाहूस don't forget to like this video and also subscribe to my channel Assalamualaikum मैं हो Aysan Mehmoud and welcome to Zyons last video में हमने अपनी अप के authentication flow को इंप्रूव किया था उसमें log guards एक किये थे authentication HOC को इंप्रूव किया था कपेसिटर की network API को इंटर्डूज करवाया था और अपनी अप के फ्लो को इंप्रूव किया था इस वीडियो में हम वहां से continue करेंगे और अपनी अप में जो हमने header और putter place folder रखे हैं उनको actual components के साथ replace करेंगे चलते हैं वीडियो की तरफ मैं यहां पर code को open कर लूँगा और साथी browser को भी open कर लूँगा last time हमने यहां तक काम किया था और अब हम इस header component को replace करेंगे एक proper at least good logic header component के साथ उसके लिए मैं यहां पर code में आ जाओंगा और components में एक component add करूंगा header that's it dot pfx for constant header equal to sorry react dot functional component return header export default this और इसको हम यूज करेंगे ले आउट में आ जाएंगे में आप ले आउट और इसकी जगा हम इसको यूज करेंगे back step और यह header यहां पर आ गया अब एक basic सी हम layout follow करेंगे basically यहां पर मैं एक फुल with section ले लूँगा और उसमें logo add कर दूँगा और आप में यहां पर buttons add कर दूँगा सबसे पहले मैं यहां पर इस सारी चीज को container में move कर दूँगा Redux UI का जो container है उसमें move कर दूँगा अगर आप कर दूँगा ताके सारा center line में और इसकी space बहुत ज्यादा हो गई है तो हम क्या इसकी space को control गड़ से थे space को झाल यह कंटेंटर को ज्यादे स्पेस से छोड़ा है, इतने ज्यादा स्पेस में नहीं छोड़ना चाहते हैं, तो कि यह बड़ी स्क्रीन्स पे बहुत ज्यादा जीब सा लगेगा, तो मैं इसको देने भूगा, और इसके साथ continue करूँगा, header component में आ जाएंगे और यहाँ पर dwell करना स्टार्ट करेंगे, सबसे पहले मुझे एक, let's say flex चाहिए, और flex के अंदर अब मुझे, यहाँ पर, okay, फिलब वोक्स, flex, और स्टार्ट में इमेच, तो हम इमेच यहाँ पर यूश कर लेंगे, इसके source, मैंने यहाँ पर एक basic सी image चूज किया है, अपने news paper app के लिए, उसको यहाँ पर मैं export कर दूँँगा, पहले यहाँ पर index.ts कुनाएंगे, और इसको मैं यहाँ से राइप कर दूँँगा, इस पर भी के लिए राइप कर दूँगा, कि यह यूस नही ओरी, और import, export कर सब्सक्राइप कर दूँगा, ने, उपकर सब्सक्राइप कर दूँगा, export, default, this and that, all you must call about me, कर दो कर दो कर दो हो यह वसी कली जहां के यह से इंकार नहीं का है रहा है इसको देखते हैं यहां से बहुत है है okay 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 this picture on post export images कि अच्छेब को आप एक पाव्ट एक झागा हमे पास और इसको इन तोड़ा सब्सक्राइब करना जा रहा है एक पॉस्टान दनाएं और इसको एकस्वार्ट पॉल्ट रेते है और जोड़ा है आफसेट एक प्थाइच यह ठीक है और इसकी वेल्थ और है ट्रिफान करनेंगे, वेल्थ, let's say 50 pixels, और 60, ओके ये चलेगे, और यहां पे अब मुझे लास राइए, लास नहीं है, और आफ बन्स राइए, और गजस राया है, और से जड一点, और आप झाला है, याल झाले कर सके कि अ।भार के येए, औरभ如果 फिये लास प्रेंगेने लास त bizताने है ये खलेगे लास है, लास है। गया, को बाके ऑले खिonteे прошлहे हैं, बाकेश छ़्वे लास करॉब बता है झाल झाल कि दो कि पर दो दो कि आगा हैं बुट दो खो भुड़ कर दो भंगाओ हैं आज़ कर दो दोकि दो बखना हैं न हम सब्दोंता हैं। एाओरों किया आओाटव कि आओा से टूबर स्की कोई आओड़ा आओग के ट झाओगा वोगा जाओगा जुआ जाओा जाओगा कि जो आओगा हुआ है बेसिकले मुझे यहां तर तीम का कलर चाहिए वह देख़ अभर मुझा में जो को के अपी के लिए फिर था इसको माद फ्लैक्स और जस्टिफाइब श्टिफाइब श्टिविक्ट री कर दसके लो के लिए बाहला नहीं ऑाज हो और बाहला हुआएब श्टिफाइब श्टिफुट को श्टिफण श्टिब्ट श्टिफ। प्टुड़िग लुड़िट लुड़िए लुड़िए लुड़िगा देखर सेट लुड़िए लुड़िए हुआ है जब आज स्क्में झाल में टन प समय को हुआ है मैं दोग है प्रूम्ट मैं भाल यह हमारा बेसिक्स अप्लोग कंप्यूट हो गया अगर जो ज़र थन्टी के टीड है तो यह शोगा और अगर थन्टी के टीड नहीं होगा तो फिर यह शोगा इसको वापिस आजाते हैं हॉम पेज और अभी एक चीज रह गई है कि जिस बेसिकली रोट पे हो वो हाईलाइट होना चाहिए इसको मैं कंसोल लो करता हूँ तार कि इसको समझ सके और इसमें एक मैच होगा है जो कि यह होगा है तो इसका तरीका का यह होगा कि हम यहां पे एक हैलपर फॉंक्शन लिख लेते हैं जो कि हमें अधेय देगा जिसमें से मेंली यह पाथ में डिक्वाइब कांस फॉर्में प्राउट्स मैच रुसर इसको प्राउट्स मैच चाहिए जो के हरे होगी पात, पात में, पात में की, जो के स्ट्रिंग होगी, मेंली बस मुझे यहीं चाहिए. आपाले के मुझे ओब давा रवकोर ही प्राम उहीं चाहिए सब तक्राइं खात मुझेए है। यहां पर यह basically इसको करेगा इस हम राउट अगर राउट्स मैच सबसे पहले इस राउट्समैच.ल ग्रेकर टैन जीरो अभी यह करने के ज़र पर यहां बे मैं एंप्टी अब्जेक्ट रिटन कर रहा हूं ताकर उसका फाइदा ही होगा कि एचली अंडिफाइन वहां पर आजाएगा राउट्समैच इस यह अंडिए यह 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 प्रवस्टार्बून आपके यह यहां पतु हो गया और इसको मैं बैसी कली मूफ करता हूंगा हैपड़स जर दोर्दा है यह बद्षक्णम झाल jobbar करีकम नहीं कलास्तों जाए बाए टूऑ से टेकि यह जोग करते हैप़स Works क reflecting करते है यहले कि तोIch यहां बद्शपाय通 strong कि झाल करते हैं ॉद। कि लिल्म पुझे स्वड़सबस ए चूब सरोट debit है झाल झाल पुम प्राइब कर प्राइब में! बाल मैं ठाल यह रिफ्लेश और जो राउट मैच होगा वो इस राउट पे वट्रू करता है मेंली अब सरफ जो चीज रह गई है वो यह है कि इसको यह बता दिया जाए कि ओके इसका कलर जो है वो टेल करना है करने कर दो कर दो बता है यह यहां पर कंप्लीट हो गया और इसके बाद इसको बटन्स पर कर दो कर दो कर दो झाते समा टूल लोगन करके एक दफ़ा देख रहते हैं वह चलता है उपर से कर नहीं और ये जड़ पीड डिस डैट और ये भी चल रहा है ज़से चलना चाहिए नेक्स्ट हम काम करेंगे फुटर कंपोनेंटर को डिजाइन करने के लिए यहां पर मैं आजाओंगा और हम देखेंगे के नियु स्वीड माई अकाउंट ये माई अकाउंट में ये हो रहा है कि माई अकाउंट में व्हाकत आते हैं माई अकाउंट ये कैसे इतनी स्पेस ले रहा है मैंने यह कहा है कि इतनी जो स्पेस है वो में फाइट मैं इसको नाइन ट्री कर दूँगा अभी के लिए और अभी भी यह तदी ज्यादा तो इसको एक्टी करके देखेंगे और एक तिंक के से काम चल जाएगा और एक टी टू ओके फॉटर कंपनेंट पर वापर आते हैं यहां पर एक कंपनेंट बन जाएगा फॉटर इंडेक्स.tsx पॉटरर एक तॉट कंपनेंट बन सब्सक्राइब पॉटर एक्सपोर्ट एक्सपॉर्ट पॉटर इसको मैं यहां पर फिलेस कर तूंगा अटने में लिलाओट में इसके साथ इसको यहां से रिमॉफ कर देंगे और आपस इट यह हमारे पास फुटर कंपोनेंट आ गया और अब फुटर कंपोनेंट में आकर उसको डिजाइनम करेंगे जहां पर मुझे सबसे कले एक बॉक्स चाहिए और इसको मैं क्लास दे रहूंगा styles.css.footer.con.background.color.war इसको यहीं से कपी कल देंगे अर्चे. अर्चे. इपर बेस और यहां पर यहां पर यहां पर यह जो व आो गया कि इसमें कोई गया क्योंकि इसमें कोई content नहीं है यह आगया ओके और इसको मैं फो इसी फैदिंग रहूंगा दी वाए लेट से वाँ अब इसमें content का एक आएगा box plus putter content और वो भी wealth 90% margin zero auto उसमें flex आजाएगा और उसमें text आजाएगा यह text आगया इसको यहां पर इसमें लिखतेंगे simple जो copyright होते है क्रीज है आग ब्लस नहां प्थार्टि महां लाओंग धसर्लSTी जोगश का वाओं में लाओंगाएव Hm आगि मने हैं आगर जिखते होते हैजैगे सबसे हैं दे जैस में रिकालसमन इंपोर्ट की थी, डे जैस, रॉन, डे जैस, वैसे इसकी इतनी ज़रूरत भी नहीं है, हम यहां पर वैसे ही कह सकते हैं, न्यू डेट, डॉर्ट गेट ये, क्योंकर मुझे सरफ ये, ये चाहिए, इसका बाद में देखेंगे, ये मैं कहा हूंगा, जस्ट्रीफाई, बेट्वीन, और अलाइन, सेंटर, बेलöp, क्याँ लाओ, क्याँ तनक बाद गॉटेए, इससरेखेंगे, ड्यूप विल्ग न हुटतकेह, प्यूओ, झालाओ, है प्यूप, प्यूप, मैं, और इससाह merits प्यूफ, क्भराव, क्यां, बीन, ताम्न, खेसे और दिन, ये हॉन,'! यह मैं लिंक चाहता हूं तो इसको लिंक कर लेंगे एक्सपॉर्ट कॉंस्टेंट डिवेलपर डिटेल्स रही है जो टिल्स में आ जाएंगे अजिस्टेंट पर अजिस्टेंट वेबस्टेंट अजिस्टेंट आपट रहें पर रहें आप लिए पर नेगे सब्सक्राइब झाल प्रवाल एक प्रीजर प्रीजर मेधिन कि आरेक keeping the green मैं विस्पिलिस्ट चूर 2LL बहां पर आपके आपके अचाहरा थो श्याप किया है अब देखे लिए आने रखेखे चाहरा है और यहां पर आपके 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 लिए इसको बटन के साथ पर आपके देखते हैं कि यह अच्छा लगता है कि नहीं लगता है है यह इसको व्हा इसफर नच्छा लगता कि तापके लोगता है झाल झाल में लेयाओट में आते हैं और इसको थोड़ा साइम पूप करने हैं यह जो है box this और में आए APVH इसका फाइदा यह होगा कि चलो यह almost हर जगा पे consistent होगा और टूटू कर देट है ठीग है यह लोगा और उससे यह हुआ तरह कि अब हमें इस चीज को यहां पे करने की जोड़त नहीं रही अच्छों कि हमने यहां पे इस चीज की जोड़त नहीं रही आप उर्ट इसको लिए डेतल इसको अफ्र इसकी डेतल इसको भी फ्रेश करते है और मुबाइल में बटन्स अच्छे नहीं लग रहे और बाखी अल्मॉस्ट ओके है बटन्स मुबाइल में महुट बोड़े लग रहे तो बटन्स बिसकली में कैसे हम करवा सकते हैं इस पॉंसर में देखते हैं कर खाहां पक्शे सही लगते यह यहां पर ऐसे करते हैं यहां तक 900 से नीचे इनका जो साइज है वो इसके लिए रियक्ट रिस्पॉंसिव यह बेसिकली हमेना मीडिया कृधी दे देगा जिसको यूज़ करते हुए हम यह ले सकते हैं इसके अल्टर्णेटिव देख रहते हैं क्योंकि लास्पर मैंने यह यूज़ किया था अगर को बेद्टर आल्टर्णेटिव उसको देख रहते हैं क्या क्या दोसकत्व क्या वह प्यूवक्स क्या क्या थक्योफ व्यूवक्स क्या थर रियूवक्स क्या थीश्वंसिव nogenई इसका जो डाउनलोड्स हैं वो कामना इसके साथ फिर मैं जारू हूं तो अब यह मारी सुरूरत भी सुलब यह है इसमें इस्टॉल करेंगे और पिर आगे प्टूल करेंगे इस पैकेज का मने इस्टॉल कर लिया और इस्टॉल यहां से जब नीचे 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 आए तो यह बेसिकली इसका साइस तू पर चला जाए तिर और नीचे आये लट से साइस वन पर ट्राइब नहीं मन पर करना तो फिर अट लीस्ट यह से ओगे बटन्स वहां वो निचे जाए ऐसे स्ट्रेट फर्फर्वर्वर जीचे तो उसको इंप्लेमेंट करते हैं यहां पर मैं है अधिल कंपोनेंट को उपन खेल दोंगा और यहां पर मैं इंपर इस गां यहक्त रिस्पॉंसिव यूस्मीडिया प्यूरी और वे स्कै ओबस्क और लो माथ यहां उसा यहां यहां है झाल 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 Tic और यह ने मेक पर बेरा मर्म चीज पर आगा तो इसको भी मैंना चाह रहा हुआ उन्परॉब करसे हैं इसको leẹट उन्पकटर कि जोंद करने के दिये क्या के चीज़ाइ मिचाने हैं क्योंकि यह सारा चीज रिपीट हो लिए बार था इसमें यह चाहिए कि राउट है के नहीं इसके बाद जिस राउट पर जाना है और जो शोर करवाना है तो बनाते हैं इसको प्रस्ट प्रस्ट को कि अपुड लुड है प्राद dot form okay it's about is or 10 level of आपके और और में रिख्याल से इसकी जुरूरत तहीं थे इसको बिस्टी कली मैं पहले यहां पे क्मिट कर देखा हूं कोट को आपके आपके पास स्काइब आप आपके वह जो यह जो चीज वही है अब देसिकली मुझे क्या चाहिए मुझे करण्ट एक्टिव रहा हुगा मुझे सरफ यह चाहिए जो के मुझे मिल जाएगा उसके जीदो के इंडेक्स पे जाने से और देंडेक्स आपके आपके फिर्ट पासे एप जाए ड आपके जारी चाहिए और लिए कि लिए स्पनाद कि अभी ये अनला और ये कंपनेट मैं अकल को आव्यसिय राट्स, लाट्स।्वाटने, और जिस्यों प्लेटने, झाला लेस्यों सनरा थाट्स, अल्टने, त्दने राट्स bakश्वाट्स, यालाट्स, बेस्यों सेवं का लाट्स, ट выглядит like दोल, ऑाट्सको Panakos, टिस्यों आट्सर dalla देऴ ल Home is यूजर फीड इसका क्या है यूजर फीड इसका क्या है नाइफीड कि कि अनुजर फीड इसमें रहे का यूजर से माय अपांट किया व्लोग इन फाल्स बोग इन रिजस्पर फाल्स रिजस्पर और यह जो चीज़ है यह भी हम यहां पर लेकर जा सकते हैं इसके लाउट स्नाच इसके बाद पर अंट अब ने आउट कर दो डाउट, एक्रीक, लाउट कर देखर दो बंट सक्षिब अबूड मुट मुट स्कार्णे नहां विए पू लाउट मुट सुद्पटी नहां जो चीज़ इसके लेखर यडिक यठन बादे़ लेकर चीज़। जो जो यह चीज़े हैं यह सारी चाहिए पाथ इस अपंटिकेटिटिटर लेपर पाथ स्ट्रिंग इस अपंटिकेटिटर बुलियन और उनेवल स्ट्रिंग यहां से स्ट्रिस को भी बिखाला जा से पाथ प्रिफ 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 दो प्रिफ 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 यहां से अपंटिकेटिटर और अब यहां से हम एक बटन बसर कौपी दरेंगे इसको यहां पर पेस करेंगे और सरफ और सरफ यह करेंगे इस प्रंट पाथ अक्टिव प्रंट राउट पाथ यह हो गया और यह इसी के साथ यहां पर यह साधी चीज़ें खतम हो जाएंगे और यह अब सरफ यहां पर सरफ यहां पर यहां पर यह हो जाएंगे is a quantitative, path l.nabel, path l.path.t, let's say it is . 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 देख सकते हैं कितना जादा लीन हो गया है यहां से खट करें और यहां से यह साथी चीज़ें खट करें यह फाइनल कंपोनेंट हा और यहां भी अगर हम चाहें तो यह जो लिंक्स है इनको बेसिकली और यहां से भी ना सकते हैं लेकिन अभी के लिए एक लिए जो फ्लो है वो टीट है एक चीज़ जो सरफ रहेंगे यह जो यह है कि अगर हमारे पास यहां पर है यह हो गया और एंड पर सिर्फ और सिर्फ अगर नविगेशन स्टेट है तो उसके लिए उसको कर लेंगे एंपों कि अगर यह है तो अभर बास आपर वास नॉल और यहां पसर वास लोग आपात उस्टेट नॉलॉओ आपत अटेट ति यह हो गया और अब जय कम्ते है कि यह काम करना बंद कर गए है तो क्योंकि यह हमें शायदा भी रहा रहा है तो मुझे इसको फार्ट पर करना परेगा और आपको फली यह काम दे करें और लोगोट का बढ़न वासी काम करेंगा अब मेल चीज जिसके लिए सारा काम किया वह यह है कि अगर यह हो टैबलेट के म Tu इस अग्ने 어렵ने के अगने कर बढ़ने에 तो कि यह है कि यह है लिए स्ट्क्र यह लगए, next drop, और basically यह automatically आपको adjust करता दाएगा, यह है, और इसको भी adjust करना परेगा, इसी ख़रा, next यह, करें, इसको भी रते हैं कि यह आँ जोड़ा इम तुभी चीजों का सही ले सक्क हो, रही है लसे रही हमें और यचाते हैं एक लेकरद स्बस्ट करें इस box की मेरा भी ख्याम ज़री box की सुझा से ज़रूरत है तो कि यह कहिना और align box को रहने तो यहां पर यहां पर flex लेलो और align center तो कि यह मुझे center में चाहिए और aligns जो है उनको इतना चोटा ना करो उसको यहीं तक रहने के वह ज्याला चोटे के अच्छा ही लगाउट बेटन क्यूसरा थाई में लिलल्क 90 to 1 प्सक्तार तंस मीाउड के लेक सके लग्याचります भी किस और अचा है आर यहां ।। भाह जिए यह सुछ्सके делать नहीं 118 को 之後, यहाला जोकि के टॉडिए अच्छा जिए यह हो गया और इसमें परीड आते हैं यह और यह और जैसे 600 से लीचे जाता है तो फिर इसको जा लेट से 6-7 जाते हैं तो बरते हैं जाते हैं एसको बरते हैं ए अच्छ यह पहला आते हैं ओर का तर सानद लीचे निचे जास्टिपाई is mobile, then justify center, otherwise justify between, or direction is mobile, then column, otherwise row, or very mobile, then margin row, if mobile, then four, otherwise is zero. आपम लान्याब का या टेयाव इक्मोम ही चार्टJames हमस्ताब आर आर खेयो हमस्ता में ध mindfulness अब यह नीचे पुटर को देखते हैं, पुटर अभी तक ठीक है, यहां तक ठीक है, और इसके बाद इसको मेरे क्याओत से सरफ न सरफ करना और एटीसी करना वो ठीक हो जाए, नेक्स्ट हम फुटर को रिसकोंसे करें, यह ज़रा इजी देगा, यहां पे हम सरफ और सरफ फुटर में आएंगे, इसको इंटर्ड्यूस करवाएंगे, जहां से कोपी करनेंगे, यह और अगर यह मुबाइल है, तो विस्टिकली मैस की डाइरेक्शन है, कॉलम कर दूंगा, अगर यह मुबाइल है, तो सेंटर हो जाएगा, अगर यह यह देगा, एक चीज़, इस से काफ़ी फ़र्क पर हैं, और दूसरा, लास्ट ली, अगर यह मुबाइल है, तो मार्जन टॉप, मुबाइल है, तो लेटस से तील, अगर जिएरो, जिएरो कमोर जाएगा, वह दो करीकों एक है, ओके, तीन से आदा है, ब्लो करते हैं, तो और रब, जो होगो ही ईक दा इन, रब, रब, निचे आते चाए, यह दो चीज़, यह दो एक चीज़ हो रहा हैगी जो कि इसका margin bottom margin bottom अगर इस mobile है तो 2 otherwise 0 और यहां कर tax alignment भी कि इसे के साथ मेरा footer भी responsive हो गया और header हो गया और footer और header हमने एड़ी कर लिए नेक्स वीडियो में हम यहां से सर्च जो articles है वहां से काम स्टार्ट करेंगे और यहां पर एक simple grid type layout नाएंगे जिसवे के हम देखेंगे API पहले study कर देंगे API इस मेंसे जिस type का data आ रहा होगा उस type के elements को शोग करवा देंगे तैसे के title आपको आज की वीडियो बहुत ही चंदा ही होगी वीडियो के रिलेटिट कोई भी question हो तो प्लीज उसे comment section में mention करें मैं असका लिवावद होगा वीडियो को like share and comment करें चैनल को subscribe करना बिल्कुल ना बुलें और bell icon को जरूर press करें ताकि आने वाली don't forget to like this video and also subscribe to my channel